रेडी जानकी पकड़ पकड़ पंजा रेगा एई उससरब उससरब पकड़ पाए नहीं पकड़ पाए यह क्या छोड़िये न मुझे पच्चे देख लेंगे चोर को छोड़ने के लिए धुरी पकड़ा है छोड़िये कहना छोड़िये मुझे मैं छोड़ने दुम्हारे पापा छोड़ें तुम्हारे माझत इल्कुल भी नहीं गाहां रेडी हां है शीनू, मैं आ रही हूँ शीनू, पकड़े जाओगे, हाँ शेटान कहीं के, मुझे पकड़वाते हो आने भी शेटान कणके पांगे, हाँ यह रया हुआ च्या हुआ हुआँ आप देखो तुमारी मां डर गई हैं लो खाओ खाल विटेंगे अच्छा बना यह आप खाएंगे अब मैं नहीं खाऊँगा आप मैं खेल ले जा रहा हूँ यह लोग चलो समखल कर चोटना लग जाए ठीक है ला जो देखा जैनकी बच्चे मुझसे ज्यादा तुमसे ही फ्यार करते हैं इसलिए कल जो खेल खेला प्राण उसमें मुझे चोर बनाकर तुम्हें जिताया यहां आते हैं इन्हें लगता है कि जैसे कोई तेवार है इन सब को हमेशा खुश रखना होगा जैनकी उन्हें हमेशा खुश रखना है तो आपको हमेशा हमारे साथ रहना होगा कैसे मुम्किन होगा जनकी मैं तो पुलिस की नौकरी करता हूँ ड्यूटी कौन से फॉरस्ट में कब लगेगी पता नहीं ऐसा कब तक चलेगा आप दो या तीन महीने में सिर्फ एक बार यहां आते हैं और आने के बाद दो दिन भी हमारे साथ नहीं रहते आपके ना होने की कमी बच्चों को हमेशे खलती रहेगी मैं अगर पास नहीं हूँ तो क्या हुआ मुझसे अच्छा तो तुम उनका ध्यान रखती हो आपके पास ना होने का दुख मुझे नहीं होता है क्या ए चिचि ये सब क्या है बहुत दुख होता है मुझे नकसली और आतंकवादियों के पीछे जंकलों में घूमते रहते हैं आपने खाना खाया या नहीं, आप स्वस्त हैं या नहीं इस बात की चिंता लगी रहती है मुझे मेरे बारे में चिंता मत करना तुम्हारा पती स्ट्रॉंग फेलो है हर तूफान का सामना करने वाला है यह लो तुम्हारा टेलिग्रम आया है किसका है यह? आम बात है मारीदी मेली फॉरेस्ट में वहाँ आफिसर्स पर नेकसलाइट्स ने बॉम से हमला किया है जल्दी निकलना होगा पर आपका आय हुए तो दो दिन भी नहीं हुए है ड्यूटी के लिए हिसाब नहीं करते जैनकी हर मिनट नौकरी ही धर्म है उसके बाद हम है फिर हमारा परिवार यह ले ए रुक इदर रुको रुको गन मुझे दो नहीं यह मेरी गन है मैं नहीं दोगा मुझे दो आपे देना मसमें आपे एलके बने करो है और मैं पुलिस हूं मुझे दे मेरी गन है मुझे दो वाफस करो अरे बाइया पहस करो और बाकणा पहस करो यह ले लो मेरी बंदूक से ही खेल लो तेरी बंदूग किसे चाहिए चल जाए आजए एक गंदे मुझे दूगा रूट क्या करें ओ मैंने कहा रुख जाओ जगलना बद करो तुम लो अभी बद क्यों ऐसा नहीं दूगा रूट रूट जाओ आप क्यों रुख गए लड़ना है तो लड़ो अब बताओ मुझे लड़ाई करोगे मैं जूल कर रहोगे मा इसे फेंगो मा ऐसा क्यों किया मैं ऐसे ही करूँगी अगर तुम सब आपस में लड़ोगे तो तुम सब को तक्लीफ नहीं दूँगी खुद को तक्लीफ दूँगी मैं अब आपस में कभी मत लड़ना मुझे बहुत खिला दिया अब तुम खाओ तुम खाओगी तभी मैं खाओंगा एक तुम भारने वाला एक मेरा यह लोग खाओ सुनो खाना खाते समय नीचे नहीं गिराना चाहिए हमें अन को पूझना चाहिए उसके कण कण में भगवान होते हैं मा, कार्थिके ने उस दिन क्या कहाता पत्ता है? जिसमें आर्मी बटालियन के छह लोग मारे गए? मुखे रूपसे अरूर के रामू ए-ास को टार्गेट किया उनके शरीर के टुकडे-टुकडे हो गए और यहां तक कि उनकी लाश तक नहीं मिली खायल शदीर को मारिया डिली एरिया के सरकारी होस्पिटल ले जाया गया दुख ही मत हो अगर तुम हिम्मद रखोगी तभी बच्चों को हिम्मद दोगी सुनो दीदी पता नहीं अब तुम इन बच्चों को अकेले कैसे समहा लोगी सोचके ही बहुत दुख हो रहा है मुझे किसी को बोल के क्या फायदा सब आके सिर्फ दिलासा देके चले गए है किसी ने आके आपके परिवार के कोई मदद नहीं की है मैं किसी की मदद मिलने का इंतिजार नहीं कर रही हूँ भाई साहब मेरे बच्चे पुझा करते थे कि पापा कब आएंगे उनकी रहा देखा करते थे पर अब इन बच्चों के सिर्फ से पिता का साया ही हट गया है हमें उनकी लाश तक नहीं मिली वेसा कौन चपाप किया था मैंने क्यों नहीं अखरी बर देख भी नहीं सकती जो चला गया है उसे वापस तो नहीं ला सकती अगर तुम हीमत से काम नहीं लोगी तो बच्चों को कौन संभा लेगा इनके पालन पुशन की जिम्मेदारी तुम्हारी है उनके आगे पूरी जिन्दगी पड़ी है मा दही दो मुझे भी दही दो अरे सीनू तुम क्या कर रहे हो अब तक तुमने खाना भी शुरू नहीं किया सबजी अच्छी नहीं मुझे पसंद नहीं आई क्यों पसंद नहीं आई उसमें नमक नहीं और पीकी है मैं जानता हूँ चोरी छिप पे इसने कुछ खाया होगा अब भूख नहीं है कह रहा है जूट बोल रहा है उनके लिए जो खाना अच्छा है वो तुम्हारे लिए अच्छा क्यों नहीं है चावल सफेध नहीं है मुझे नहीं चाहिए कितना जित्ती हैsix कावल सफेध नहीं होगा तो और कॉन से रंका होगा चुप चाप खाना खा नहीं खाऊंगा मैं युद्ट काया तो भूख से मर जाएगा अब क्यू रोहा है नहीं खाने से कोई में ऑजाता है मां सिनू, क्या हो गया है तुझे? दो दिन से तुम हमें ही खाना खिला रही हो, पर तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं बचा है. सारा खाना हमें खिला कर तुम खुद बूखी ही सोजाती हो. इसलिए मैंने सोचा, खाना अच्छा निये, मैं ये कहकर नहीं खाऊंगा और वो तुम खालोगी. मेरा बच्चा, मेरा प्यारा बच्चा, मा अपने बच्चों की भूख के बारे में सोचती है, और तु अपनी मा की भूख के बारे में सोच रहा है? सबसे छोटा है पर तेरा दिल सबसे बड़ा है मा मत रो मा ये एकने वाला खालो मा मैं बड़ा हो जाओंगा तो खूब पैसे कमा कर तुम्हारा और भायों का खयाल रखूँगा बन चाओगे तुम बहुत बड़े आदमी बनोगे मेरा आशिर्वाद है तुमारे साथ क्या हुआ जानकी जी किसी खास बात पर बात करने के लिए बुलाया है न आपने हमको आप तो जानते हैं बाई साहब उनके जाने के बाद हमारे इस घर की हालत बहुत खराब हो गई है अपने बच्चों को पढ़ा पाना तो बहुत दूर की बात है पता नहीं उन्हें ठीक से खाना भी खिला पाऊंगी या नहीं इसी बात का डर है तुम डर क्यों रही हो बहन जब अच्छे बली थी तब अपने घर में दस लों को खाना खेलाती थी न तो क्या तुमारे बच्चों को खाना नहीं मिलेगा एक बात बताता हूं बिल्कुल भी बुरा मत मानना बोली भाई साहब तुमारे हाथ के खाने का स्वात मैं जानता हूं तुमारे खाना सिर्फ भू की नहीं मिटाता है अमृत के तरह स्वात देता है तो वो अमृत अब सबमें बाटो कुछ खाना खिलाने जैसा खोल लोगी तो तुमारा घर चल जायेगा ये तो आपने बहुत अच्छी बात गई बात तो अच्छी है लेकिन तुम्हारी आर्थी ग्रूप से कोई मदद नहीं कर पाऊँगा मुझे उसका दुख है ये उनकी बची हुई आखरी निशानी है वो मेरे पच्छों से बहले ही दूर हो गए हो उनका पहनाया हुआ ये मंगल सुत्र अब हमारा साथ देगा हमारे इस घर को चलाएगा इससे आप कहीं गिर्वी रख दीजिये जानकी जी ये पैसे रख लिजी अरे छुट्टे पैसे नहीं है आप बाद में दे दीजेगा ऐसे करोगी तो प्लेट के भी पैसे नहीं बचेंगे इससे एडवांस के रूप में आप रख लीजे लक्ष्मी दीदी यहाँ खाना दे दो ठीक है दीदी सुनो सबने अपना टेफिन बॉक्स रख लिया है न अच्छा शीनू दिखाए नहीं दे रा सुनो नहीं आएगा, कहा है वो शीनू अरे शीनू क्या रे सकोल जाने के बज़ा तो यहाँ सबजी काटने बैड़ जाए, मैं आठ से स्कोल नहीं जाऊंगा, क्यों नहीं जाएगा था पढ़ने जा माँ मैं तुम्हारे पास ही रहूंगा तुम्हें छोड़कर नहीं जाओंगा अगर मैं स्कूल जाओंगा तो तुम्हें अकेले ही महनत करोगी मेरी बात मानजा मेरे बच्चे तुम भी मेरी बात मान जाओ ना मुझे मत जाने दो ना तुम्हें मेरी कसम अरे चल हाँ चल आज जो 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 पूरा टेफन ख़तम करके आना ठीक है ठीक है माँ मैंने इसको कहां देखा है इसका नाम आप कौन है ये कहां से आवाज आ रही है तू है क्या लवंगी अरे मेरा नाम है बोटी लवंगम हाँ वही अरे बहुत हुई तेरी होश्यारी जरा उधर देख ये जानकी बेहन के बेटे है ना इतनी जल्दी भूल गए माइंड खो गया कहीं दुबई से आया वाई कहां खो गया पूछ रहा हूँ वो बात नहीं है वो लोग करते क्या है वो बताओ तो ऐस है तीसरा बेटा कृष्णा स्वास्त केंद्र में हेल्थ इंस्पेक्टर है अच्छा ये बताओ मैं अपनी बड़ी बैटी की इन तीनों में से किसी एक से शादी करवाऊं तो कैसा होगा ओ बढ़िया रहेगा पर दूसरी शादी के लिए उन्हें मनाना होगा उनकी ही इन् सद्रिशंव एगवर्णम सुभांगम लक्ष्मी कांतम कमलनेन्म योगर्द और आणक्यम वंदे विश्नु मभावबहरं सरुव लोग कैकनाथाम जानकी देवी जी, आप अपनी तीनों बहुओं की सास नहीं लगती है, आप तो तीनों बहुओं की मा लगती है ये तुम्हारे पतियों के साथ ही तुम तीनों की मा भी है इन्हें अपनी बेटी की कमी महसूस ना हो, इतना ध्यान रखना आप लोग ठीक है बंडी जी अच्छा ये बताओ हाँ समझ गया समझ गया तेरी उस चौथे बेटे पर नजर है रिस्क होगा वो पीछा करवा के पकड़ में नहीं आता है रुकता नहीं देख उदर रोप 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 बताओ नम्हारी करते है आराए हात। जटख़ जब जब毒 जब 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 जबगँ जबखआthon हमारे होटल का खाना बहुत अच्छा है क्या रहे है ठीक से बनाने को खो सबजी में नमक कम डालने को बहुत इन्हें क्या चाहिए पूछो इनसे इसे एक अंडा ला करते इसका दो मील का बिल एक ही आदमी है ना दूसरी थाली का बिल भी जेब में है माजी मुव बंद रख अपना तुझे देख लूँगा मैं तेरी तो सुनिए दिखने में तेंथ क्लास का लग रहा है पर दो इंसानों का खाना खाता है ऐसा नहीं कहना चाहिए खाने वाले को पेट भर के खुशी से खाना खिलाना चाह तुम खोविंद हो ना? हाँ माजी अब क्या कर रहे हो तुम? कली मैनेजर के रूप में जॉइन किया है मैंने बहुत अच्छा है मुझ जैसे को पालने के लिए आपने बहुत कुछ किया इसे रख लिजे इन पैसों से किसी गरीब बच्चे की फीज भर देना तुम और मैं उसे पेट भर के खाना खिला दूँगी दोनों मिलकर पालेंगे उसे ठीक है माजी माजी शीनू की शादी हो जाएगी तो अच्छा होगा ना कोई अच्छा रिष्टा होगा तो बताना माजी अगर ये रिष्टा देखेगा तो सौ साल का फल नहीं रोज का जगड़ा होगा तू चुपकर रिष्टा खोजने की जरुवत नहीं वो खुद लड़की लेकर आ रहा है रुको कौन है ये लड़की तुम चुपकरो कौन है ये लड़की मैंने भी तो वही पूछा हमारे साथ ही रहेगी इसलिए लेकर आया होगा मैं बताती हूँ मैं श्रीका कुलम से हूँ माता पिता नहीं है मेरी नानी थी वो भी कुछ दिन पहले चल बसी बचपन से ही राय भरम, कुरुक शेत्रम, चिंता मनी नाटक करके ही बड़ी हुई हूँ अभी हमारे घर में नाटक करने आई हो चूप रहेंगे मामा तुम बोलो लक्ष्मी तो हमें होगा ठीक है कांता, इसे अंदर ले जाओ ठोड़ा खाना खिलादे ठीक है दी जाओ शीग्र मेवा कल्यान प्राप्ति रस्ता हो अच्छी बात कहीं नमने क्यों हो भांजे वो कोटी कहा है वो तो उदर बैठके बेड़ी पी रहा है देखो जराई से अरे कोटी उसने मुझे बताया कि तू यहां बीड़ी पी रहा है लेकिन तू तो यहां पर दारूप पी रहा है मैं बहुत दुखी हो गया हूँ भाया अच्छा इसा क्या दुख है तुझे मेरे बीवी मेरी कोई बात नहीं सुनती भाया नहीं सुनने वाली कोई तो बीवी कहते हैं भाया आठ मेरा दुख समझ क्यों नहीं रहे है अच्छा इतना बड़ा दुख है मेरी बीवी एक के साथ नहीं रह पाती इसलिए अपनी बैन को लेकर आ गई और इस दोरान उससे एक मिश्टेक हो गई तो वो पेट से रह गई अच्छा ऐसी बात है अरे सच बता वो सब तेरी ही महिमा है न वही तो असली मुसीबत है तो इसका मतलब है सारा मैटर तुने भीगा ला है भेज दे मुसीबत तल जाएगी मेरी या उसके दोनों की अरे कुछ नहीं भांजे होटल से बाहर आया तो देखा कोटी यहां बीडी पी रहा है लेकिन यहां आया तो देखा बोतल चवा रहा है क्यो भाई सच है क्या वो दरसल ऐसे बात है कि गुआरे लड़के के सामने अपनी कहानी सुनाएगा बता नहीं दो मामा अरे बेकार बात है सुनेगा परिशान हो जाएगा तू दोबारा तुम्हें मैंने पीते हुए देखा तो तुम्हें मार डालूँगा मैं तू जा भाई ध्यान रगूँगा भले ही मर जाएगा लेकिन दारू बन नहीं करेगा दोबारा दारू पीते देखा ना तुझे चेकना तो फ्री मिलाएगा ना तू नहीं सुद्रेगा तू मरेगा लक्षमी देखो मैं कैसे काट रहा हूँ इन सब को हर बात सब ये देखो ऐसे साफ करना है बाद में बीच में से कट अगर ऐसे कट करेंगे तू इजी रहेगा समझी एए हाथ मत लगाओ कट जाएगा तुम ये डालो ध्यान से इसे डालने से स्वाद बढ़ता है बस इतना ही सासुमा एक और फैमिली मेंबर को हमारी फैमिली में ले आई है बहुत कुछ नसीब है क्योंकि सासुमा ने अपने घर के लिए चुना है तुम्हें सच कह रही हो ना आना बनाना अच्छे से आता है शायर ये नाश्ता और चटनी सब मैंने ही बनाया है इसलिए नहीं टेस्ट आया ये बहुत किसम के खाने बनाती है अगर आज के जमाने की लड़की इतने तरीके के खाने बनाती है तो आश्चेरे की बात है सब लड़कियों को आ गया है बस इसको नहीं आया देखो तुम्हें अगर मां से माक्स मिल गए तो आक्सपोर्ड युनिवर्सिटी में भी एड्मिशन मिल जाएगा ए तुम यहां क्या कर रही हो क्यों तुम्हारी बगल में होना चाहिए क्या नहीं भाबी मुझे अगर यहां आना है तो इसे वहां जाना होगा तुम जाओ लक्षमी क्यों रहे छोटे जब से लक्षमी आया तुम इस गर का रास्ता ही भूल गया भाईया, आप कुछ भी फिट मत करो फिटिंग नहीं करना है, मैच फिक्सिंग करनी है अरे बाप रे, ऐसा मत करो, मैं मा की मदद करके ही अच्छे से जी रहा हूँ भाबी, चेटनी कैसी बनी है, बताईए तुम्हें पोचने की जरुरत नहीं है, हमने अल्रेडी मार्क्स दे दिये है आप भी फिर से शुरू हो गई, इससे तो शर्माने की आदत भी पढ़ गई है इसका शर्माना बंद करना है, तो हमें इसकी शादी करवानी होगी और हम सबको एक साथ मिलकर ही ये फैसला करना होगा आपका फैसला हम सबको मानने होगा माँ आप जो कहेंगी, जो करेंगी, सब अच्छा ही होगा नामा इस शुबकारी का निरने आप ही लीजिये नामा इसे ऐसे पकड़ना है, और फिर ऐसे करना है औरते अगर ज्यादा फूल लगाती है तो सुन्दर लगती है आश्चर हो रहा न? तुम्हारी बहु को हार बनाना नहीं आता है तुम सिखा रही हो? चुप कर बेटा, ऐसी बात मत कर तुझे पता है, मुझसे अच्छा हार बनाती है ये ये लुमा ये क्या है बेटा? प्रमोशन होने के बाद मेरी पहली तनख्वा सीधे बैंक से निकाल के ला रहा हूँ तो फिर मुझे क्यों दे रहा है? इसके हाथ में दे पहले तुम उसके बाद वो है नौकरी लगने के बाद पहली तनख्वा तुम्हें ही दी थी इसलिए प्रमोशन होने के बाद पहली तनख्वा तुम्हें ही दूँगा मेरी इक्षा है मना मत करना है बेटी ये ले बेटा और जाकर उसे दे दे तो मैं इसे बाद बीच में छोड़के चली क्यों आई? पेट भर गया इसलिए सच बव्यायक? हुआ मैं जब देखो तो मा, मा अपकी माले आपको पैदाकर गते हे लेकिन अभी अभी आपकी जरूरतों और चीज़ों का खयाल मैं रखती हूं संझ समझेए आप आपकी माना ही डी अभी यहां है कल चले जाएंगे मा की इजद करता उसलिए पैसे उन्हें दिये तो दीजिये ना मैं अपने माई के चली चाहूंगी उसके बाद आप अपनी मा को इजद देते रहना सुनिये जी आज हम फिलम देखने जाने वाले थे ना ऑफिस का काम कर रहा हूं महवानी करके मुझे डिश्टब मत करो मा को मंदिर ले जाना हो कहीं भी ले जाना हो समान लाना हो उसके लिए तुरंत लुंगी बहरं के तयार हो जाते हो अ ने कहा मूवी दिखा दो तो तुरंट सारे के सारे काम याद आ गए अगर चीज में मा को इन्वॉल्ब मत करो वो मंदिर हमारी बली चणाने के लिए ने ले जाती वो सिर्फ हमारी भलाई के लिए ही पूजा करती तुमने ध्यान नहीं दिया इसलिए तुम्हारी मा की गले की चेन तुम्हारी भावी के गले में है देखा क्या तो इसमें मैं क्या करूं बला अगर तुम भी थोड़ा बहुत अलर्ट रहोगे न तो ऐसी चोटी मोटी चेन हमारे पास भी आ जाएंगे बहुत हो गया तुम्हारा अब जो यहांसे अरे इसी तरह चलता रहना तो एक दि सामने आपको अच्छा बनके रहना है बेटों को राक्षास की तरह बढ़ा किया है महारानी ने एक बार में बात समझ में नहीं हाट यह सबजीयों को इस तरह से रुको अरे बेटा क्या हुआ पुझ पर हाथ उठाया इन्होंने सासुमा और अब मेरी जान लेना चाते है पार दीजे मुझे जान से क्या है चन्दरा यह सब? मा आप बीच में बतायिए ठीक है तुम्हारे जग्डे में मेरा कोई लिना दिना नहीं है पर तुझे इस पर हाथ उठाने कभी कोई हग नहीं है बहले ही तुम ने इसे मंगल सुद्र पहनाया होका पर इसका मतलब यह नहीं कि तुम यह इसे मारन होगी तो संभालना तो मुझे ही है ना इस घर में कदम रखने के बाद ये मेरी पहु नहीं बेटी बन गई है अगर उसने गुस्से में कुछ कह भी दिया तो तुम उस पर हाथ उठाओगे क्या पागल हो गया हो सिर्फ तुझे ही नहीं अगर उसने मेरे बारे में भी कुछ क के लिए है चलो बेटी नमस्ते आईए गायती जी नमस्ते सब चीक है मैं बिल्कुल ठीक हूँ बैठिए जाजी बाई जाकर इनके लिए कॉफी लिखा क्या हुआ चंदनाल कुछ जरूरी बात करने के लिए बुलाया मुझे माजी आपके बेटों ने मुझसे कर्जा लिया वह आपको पता है या नहीं इसलिए मेरे बेटों ने तुमसे कर्ज लिया है अगर जणुरत पड़ि तो उन्होंने मुझे क्यों नहीं बताया क्यों लिए उन्होंने कर्ज कितना कर्ज लिया है तुमसे असल में 40 लाक है चालीस लाक? वे आज मिलाकर एक करोड़ बीस लाक हो गया है इतने पैसे तुमने दिये क्यों चंदनलाल? आपकी वज़र से मैं मना नहीं कर पाया माजी पर अब तक मुझे क्यों नहीं बताया? आपको बताने के लिए मैंने कई बार ट्राई किया मा को बताने पर भी हमें ही भरना होगा तो उन्होंने कहा मा को क्यों तकलीफ देना? आखिरकार पिछले साल जब आपने अपना घर गिर्वी रखा उसके बाद मुझे थोड़ा भरोसा हुआ क्या कहा? घर को गिर्वी रख दिया? ये भी नहीं पता? आपने दस्तावेज पर दस्तकत किये हैं वो डॉक्यूमेंट्स मेरे पास हैं एक मिनट रुकिए ये लीजे, खुद ही देख लीजे ये दस्तकत मैंने नहीं किया है अगर आप मना करेंगी तो हम तो रोट पर आ जाएंगे आपका घर जब्द करके मेरा उधार जमा करना पड़ेगा अगर मुझे अपने पैसे नहीं मिले तो मुझे मजबूरन कानून का सहारा लिना पड़ेगा पर मैं आपके लिए सिंडिकेट से बात करके उन्हें एक महिने के लिए रोक लूँगा उसके बाद मैं चाहा कर भी कुछ नहीं कर पाऊंगा कोई जरूरत नहीं है चत्नलाल मेरे बच्चे मेरी बात सुनेंगे उनसे बात करके तुम्हारा उधार चुका दूँगी चलती हूँ एक बात कहनी थी आप अपने बच्चों को जितना अच्छा समझती हैं उतने अच्छे नहीं है वो आपके बड़े बेटे को लड़कियों की आदत है आपके दूसरे बेटे को जुए की आदत है आपका तीसरा बेटा कट्टर दारूबाज है चीक है बच्चों से बात करके तुम्हारे पास भेश्टी हूं माजी अरे चंदलनार मेरे परिवार का भविश्य आपके हाथों में माजी जब तक कि ये जान की जिन्दा है तुम्हारे परिवार पर आज भी नहीं आएगी रामू रामू भाईया लीजिए पायसम बहुत बढ़िया बना है ये लीजिए श्रावन का शुक्रवार है इसलिए लक्ष्मी ने बनाया है सीनू, सब को पायसम देने के बाद अंदर जाओ पर क्यों? मुझे इनसे कुछ बात करनी है ओ, फैमिली के साथ मीटिंग है क्या? तो मुझे भी रहना होगा ना ये घर के बड़े हैं, मुझे सब इनसे बात करनी है ओ, बड़ी मीटिंग रखी है क्या? तो फिर आप लोग आपस में बात करिये सुनो, तुम तीनों भी अंदर जाओ ये क्या सासुमा, इस तरह से क्यों बोल रही है? मतलब हम सब आपके परिवार का हिस्सा नहीं है क्या? इतनी चल्दी पराय हो गए है क्या? मैं ऐसा कभी भी नहीं कहूंगी बेटी मेरे बेटों से बढ़कर मेरे लिए तुम तीनों हो तो बाहर जाने के लिए क्यों कह रही हो? बाहर जाने को नहीं कह रही है, अंदर जाने को कह रही है अगर कहा है तो चली जाओ ना एई, चलो सब अखिर बात क्या है मा? हमारा घर जब्द होने जा रहा है बीस लाख? आपने चालिस लाख का कर्जा लिया और आपने हम लोगों को बताये तक नहीं? बता कर तुम्हें परिशान नहीं करना चाहती थी, बेटा. अब परिशानी में नहीं डाल रही हो क्या? मैंने पहले ही कहा था कि जो काम ना आए उसमें हाथ नहीं डालना चाहिए. क्यों खोला होटल फिर? अब आप ही पताये कि इतने बड़े नुक्सान के भरपाई आखिर कौन करेगा, पताये? वैसे इतना बड़ा कर्ज लेने कि आपको जरूरत क्या पढ़ गई? तुम्हारी पढ़ाई के लिए था, बेटा. हमारी पढ़ाई के लिए? हाँ, मारवाडी चंदनलाल से. तुम्हारे कॉलेज की फीज भरनी के लिए लिए थे मैंने. कुछ पैसे बार शॉप में भरे और कुछ पैसे मैंने कलब में भरे. तुम पर इतना खर्चा करने के बाद भी, तुमने मैंने से बढ़ाई करके, कवारों की तरह बढ़ताव किया. मा होने के नाते, मेरा कर्जा मुझे ही चुकाना होगा. इसलिए तुम तीनों को अपने पैरों पर खड़ा किया. पर अब देखो, मैंनत करके बनाए हुए इस घर को, कैसे बचाओं, ये सोच रही हूँ. अच्छा, ये सब जो हुआ है न, इसकी वज़ा से. इसकी अकेले से हुआ क्या, तुम ने कुछ ने किया? मैंने क्या किया? तो किसने बताया? मा को कैसे बता चला? अरे, मुझे क्या बता? तुझे नहीं बता, मैं बताता हूँ न, सारे पैसे तो पीने बे उड़ा दिया तुने? तुरी सारा दारूपे उड़ा दिया? तुने नहीं खेला? तू पब और तू कलब, दोनों ने मिलकर सब कुछ बरबाद कर दिया. तुने अकेले खर्चा किया है मैंने? तुने अकेले खर्च नहीं किया था, मुझे क्या सुना रहा है? बहस कोई फैदा नहीं है, कोई आइडिया हो तो वो बता. हेई, मैं को बोल देते हैं कि ये बात जूट है, कोई ना कोई रास्ता तो निकालना होगा न यार. देख लेंगे बात में, मा मान जाएगे क्या? मैनेज करते हैं न यार. चल देखते हैं जो होगा. ठीक है न? चला आज़ो, आज़ा. मा, दुखी होकर क्या फाइदा होगा? जो कर्ज लिया है न वो हम खुद भरेंगे. तुम्हारे बेटे होने के ना ते इस घर को बचाने की जिम्मेदारी हम पर भी है, मा. मा, तुम हिम्मत रखो, हम लोग सब भर देंगे. चलो, आखिरा ही गए. हो गई ना आपके मा के साथ आपकी परसनल बातें? पहले से ही परेशान हूँ, मेरा मूट खरा मत करो. परेशान मा करती हो और बीवी सहरा देती है. ये बकवास बातें किसने कही तुमसे? ओफो, अब इंक्वाइरी करने की क्या जरूरत है? क्या हूँ आजी इतने उदास हैं? मा ने हमारी पढ़ाई के लिए कर्ज लिया था. कर्ज वो आपको चुकाने को कह रही है? हमारी चुकाने के जिम्मेदारी है ना. तो क्या अपनी मा से तुमने ये वादा किया था कि तुम ही अकेले सारा कर्जा चुकाओगे? कोई किसी से भी कर्जा ले, हमारी चुकाने के जिम्मेदारी है. मतलब, क्या सारी जिम्मेदारियां सिर्फ तुम्हारी ही है? हे, बहुत ज्यादा बोली हो तुम. आपकी बीवी होने के नाते तो आपकी सारी जिम्मेदारियां मेरी भी है ना अगर बड़ी जिम्मेदार हो ना तो अपने पिता से बोलके एक करोड ले कराओ एक करोड रुपे मतलब करजा एक करोड का हो गया है हाँ हो गया है तभी तो बोल रहा हूँ उतना पैसा अगर मेरे पिता के पास होता तो तुम से शादी क्यूं करती? किसी कलेक्टर से शादी करती? आभी भी कुछ बिगड़ा नहीं है, तलाग दे दूँगा मैं, जा के कलेक्टर से शादी कर लेना आँ, कांता, वो देखो, अर्जुन हाथ में हथियार लेका रत से उतर रहा है ए, और कितना लेकर आएगा, अंदर बरतन बच्चे दे रहें क्या? बरतन बच्चे देते हैं क्या? चलो, जल्दी से सब साफ करो तुने और मैंने घर नहीं बसाया, तो क्या सारी दुनिया हाथ पहला कर बैठी है? तुम आजकल ठीक से काम नहीं करती, बरतन साफ नहीं होते हैं, काम पर अच्छे से ध्यान दो अरे बरतन क्या? तु शट खोलकर आजा, तुझे भी रगड़ दूगी मेरी बीवी नहीं है इसलिए, तु मुझे इतना दरा रही हो इसलिए भाग गई होगी देखो, अब तक तुमने ये बात पचास बार कही है, मुझे मारने आ रही है क्या? 150 बार बोलूँगी, क्या कर लेगा? क्या कर लेगा? क्या करेगा? और तो से दूर रहूंगा तो उससे शादी कर लो ना पलकों पे बिठाऊंगी तुम्हें और कहीं जगे खाली लेगे क्या तो इतना दूर जा रहे हो क्या कमी है आखिर मुझ में तो चुपकर सही समय पे आये हो तुम ही से समझाओ ना पूरी जिंदगी अकेले रहकर हम क्या मुंबत्ती की तरह पिघल जाए मेरे पती ने मुझे छोड़ दिया इनकी बीवी ने छोड़ दिया तो क्यों ना हम दोनों एक हो जाए हो हमारी जोड़ी हीर रांजा ये सुनने में अच्छा है सुनो सियोधना तुम्हारा शड़यंत्र क्या है पता नहीं पर धीरे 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 रणनीती बनाते रहना दस लोगों के दस लोगों के होते हुए मेरी बात पर तुम विचार करना जाओ सियोधना डोन भूंड दूरी आपका जूर다가 UH.. जल रहा है, जल रहा है जल मै ने तुम देखा नहीं जल रहा है मैंफ। सीनौ, प्रणूड सारी, मैं व्रणूड Candi सारी सीनू लेट हो गया, ये लीजे मादूद लक्षमी क्या हुआ मा सीनू से शादी करोगी क्या क्या हुआ, कुछ बोल की नहीं रही हो सीनू से शादी करना तुम्हें मन्जूर है न क्या का हूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा है मा एक औरत हो, अच्छे से सोच कर बताओ सीनू मेरा बेटा है, इसलिए नहीं कह रही हूँ उसने भेले ही पढ़ाई ना की हो, लेकिन दिल का बहुत अच्छा है किसी पर कोई भी परिशानी आ जाए, तो साथ देने के लिए हमेशा तयार रहता है उसके लिए एक अच्छी लड़की देख ही रही थी, कि तुम खुद हमारे घर आ गई मुझे लगता है कि उसके लिए तुम बिल्कुल सही रहोगी इसलिए मैंने पूछा, सीनू से शादी करना तुम्हें मन्जूर है क्या मेरी मन्जूरी काफी नहीं है, सीनू मुझे पसंद करता है या नहीं पता नहीं तुम इस बारे में मत सुचो, मैं जो भी कहों सीनू कभी मना नहीं करेगा मेरी बात कभी नहीं काटता है वो मा क्ये लो, बातो बातों मैं आ भी गया क्या हुआ मा आप दोनों मिटिंग कर रहे हो कल के खाने के बारे में है क्या ये सब तो रूस की बात है बेटा ये नए खाने के बारे में है नया खाना क्या है वो अच्छा तुने कभी मेरी कोई बात से मना किया है क्या तुम्हारी बात को मना करूं ये क्या कह रही हो मा तुम चाप मंडम पे आके बैठ जा उतना ही काफी है भगवान से क्या मांगा तुमने? उन्होंने तुम्हें दे दिया अब इस दुनिया में मांगने के लिए बचा ही क्या है? तुमने क्या मांगा? मा अगर खुश हो तो सभी खुश होंगे इसलिए मां को खुश रखने के लिए मैंने कहा है मैं कितनी खुश नसीब हुना कहते हैं मां से प्यार करने वाला बीवी से बहुत प्यार करता है क्या कहा शीनू की शादीत है हो गई है? किस के साथ? और कौन? हमारी लक्षमी के साथ? लक्षिमी के साथ मुझे लगा ही था अरे इस महीने की 27 तारीक के 8 बजे का महुरत निकला है मैं समझ गया मा लेकिन आजकल इसकी तबियाट ठीक नहीं चल रही है डॉक्टर ने अपेंडिक्स का ओप्रेशन करने को का है और ये ओप्रेशन से ड़ रही है मतलब तुम्हारे और बहु के बिना ही आमें ये शादी करनी होगी अरे मा क्या आप भी पुराने जमाने की बात कर रही है यही से देख लेंगे ना वाटस अप पर इंटरनेट पर आप बस महुरत तै कीजिए ना हम लोग यहीं इंटरनेट से देख लेंगे यही से आशिरवात भी देदेंगे पंड़िची ने कहा है कि इससे अच्छा महुरत पूरे साल में नहीं आएगा शादी में कोई आए या ना आए आशिरवात देने के लिए उपर भगवान है तुम दोनों की शादी मैं इसी महुरत में करवाऊंगी कुछ भी कहो इतने अच्छे परिवार में हमारा संबंध नहीं हो पाया मुझे बहुत दुख हो रहा है तु दुबई कब जा रहा है? नेक्स्ट मन्थ तेरे जाते ही तेरी दुनों बिट्यां भाग जाएंगे गावालों का कहना है तुझसे बात करना ही बेकार है जज्मान ये मंगल सुत्र पहना ही है ओम सर्व मंगल मंगल ये शिवे सर्वात साधी के शरन्ये त्रेंब के गौरी नारायनी नमस्तुते ओमिति शुभम ओम मंगलम भगवान वेश्णो मंगलम गरुड़त बजा मंगलम पुंडरी काक्षा मंगला ये तनोहरी अब अंगोठी दीजिए अरे अराम से अरे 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 लक्ष्टी अराम से लगता है हमारे बिने शादी अच्छे से हो गई है होगी क्यों नहीं जी आपकी माँ थोड़ी बहुत मशूर थोड़ी है बहुत मशूर है ये क्या तारीफ कर रही हो है ताना मार रही हो ताना मारूंगी तो आप मारोगे नहीं अच्छा वैसे इस शादी में कितना खर्चा हुआ होगा सोचा आपने कोछ पांच छे लाग हुए होंगे क्यों नहीं होंगे लड़की के बदन पर आपने सोना नहीं देखा वैसे वो मेरी मा के जेवर लग रहे है ना वो आपके मा के जेवर है आपने अब पहचाना किसे भी दिन उन्होंने कोई जेवर क्या मेरे गले में डाला आज तक उन्होंने मुझे एक अंगूठी भी दी है चेन और अंगूठी मेरी मा नहीं तो दी थी ना वो उस लड़की का हो गया क्या अब एक काम करोगे क्या मूँ बंद करके अपना काम करो मेरा मूँ बंद नहीं रहने वाला है हाँ, वैसे भी तो तुम वही कर रहे हो हम तो यहाँ दूर बैठे हैं आज सोना दिया है कल घर की चाबी और घर दे देंगी उसके बाद तुम वहाँ जा करके अपने मा के होटेल में जाके बरतन धोना और उन लोगों को खाना खिलाना इतना बड़ा भी गदा नहीं हूँ मैं जब बटवारा होगा ना, तब पता चलेगा मेरी पावर बटवारा होने में अभी बहुत समय है आभी से समल के चलना पड़ेगा एक-एक पैसे का हिसाब रखना पड़ेगा, हाँ वैसे इतना सोना मा के पास है हमें ये भी पता नहीं इतने सालों सो चुपायेवे सोने को इस सीनू की शादी में उन्होंने बाहर निकाला है आरे चुपाने दो जहां चुपा सकती है आएगा सब तुम्हारे ही गले में हाँ? हाँ क्या है, ध्यान का है तुम्हारा और यहां क्या कर repertoire टुम सा ठीयां akर तुम्हारी या थे अधे प्रिछान करती है वैसे और क्या-धेते हैं तुम्हारी मेरे अधीत एक सपने की तरह लगया, मेरी जिंदिगी को बदल दिया तुम्हे अब मैं बहुत कुछ हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। लगता है नाक ले जाका ठेके पर रख दी है मेरे पेट तक तेरी बद्वू गई रहे आपने वरोसा ने किया इसलिए सबूत दे रहा था ओपरेशन थियेटर में पेशेंट को बेहोशी की दवा देते हैं उसकी जगह तेरा मू रख दो बेहोश हो जाएगा मैं खतम हो गया तो अब भगवान पे चला गया अरे काम कर दो हाथ लेकर मूझ के सामने रख कर जोर से फूक मार और सूंग उसे जरा कर हां इसी हैßı हां हां कल तक नहीं उठेगा नेरा अईडिया काम कर गया और वहाँ आगाँ, आगाँ रहाँ मान वोरा नागाँ, अक्राइब करते हैं. हुद मेञे बुड्छा, पुणा साह हुद कूरका उरेक हुद कैंग and Guild वार Сам कि अपर दो जो कि आप आप पर दो जो कि आप आप पर गशित कर दो हम ने कॉट्व आप तरह कॉन्त में तु क्या करेगार संतु अरे कोटी पैर में मुच आ गई है अकर तेल मल दे क्या नसीब है क्या नसीब है अरे आता हूं आता हूं अरे कोटी तेरी तु निकल पड़ी रे कहा दुख रहे कहा दुख रहे कहा दुख रहे कहा दुख रहे लाव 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 शांतो जाओ शांतो आप बिल्कुल गलत समझ रहे हैं भाईया, इसके पैर में मोच आ गई है, पैर में मोच, तो इसमें दू क्या कर रहा है, दवाई की मालिश करके इसको सेट कर रहा हूं भाईया, घर में साली है न, उसे सेट कर जाके, सेट करने के लिए मेरी बीवी ने कहा रखा, चादी करके मुझे भेज दिया अच्छा किया उसने तेरे जैसों के लिए ही बुजूर्गों ने कहा है घर वाली को खो कर बाहर वाली से धोका खाएगा उसे ऐसे ही बक्वास करने दो तुम मलो अरे क्या मलो मेरे होते हुए तुम्हारे पैरों को कोई हाथ नहीं लगा सकता उसे क्यों ड आपको पता नहीं है जीप लीकर से मलेंगे ना तो स्पीड में काम करता है अरे बसकर अपना गयान बहुत हुए निकल अहे है कानता इप नोट सैटिस्फाइड इस वाफ प्लीज काल में आइम एट योर सर्विस मलने के लिए मलने के लिए तरी तो ये मलेगा ना मलने मैं मलते हुए ओ मेरी जाने जा तेरे बिना दिल कहीं लगता नहीं मन में बजे प्यार की घंटी मैं बजाओं चैन की बंसी उसके दिल में भी दख दख होने लगी है वाह वाह कितना अच्छा गाती हो वैसे आवाज केसे बतल गई मैं ने गाना कब गाया तो फिर और कुस ने गाया अब तु अभी तक आया नहीं तेरी प्यारी प्यारी सूरत को अभी तुझा देखा करूं निका पहुत हो गया तरह निका आज़ा बाइ डालिंग मेरी लाडली मेरी जानुआ मामा वाई भाजे तुमने कहा था न हम दोनों हीर रांजा लगते हैं तो हम दोनों रिष्टा बढ़ा रहे थे रिष्टा इसे ही कहते हैं जल्दी मंग सुतर भी पहना दोगे तो ये रिष्टा परमनेंट हो जाएगा क्या बात कही तुमने खुश रहो क्या हुआ चाचा जी कोट से ये नोटिस आया है लिखा है कल आड़ बजी एक घर निलाम कर देंगे निलाम करेंगे? हाँ हाँ कोट का नोटिस है अब तक तीन नोटिस भेज चुके हैं वो नोटिस भेजा तो हमारी हालत कैसी है देखे बिना निलाम कर देंगे क्या? ए तुझे कुछ भी नहीं पता है तुछ चुप रहे हैं सभी भाईयों ने कहा था ना कि सारा करजा चुकता करेंगे सुना एक बार उनको कॉल तो कर लो जानकी जी वाँ मैं एक ही बात तो कह रहा हूँ और कितनी बार कहूं मा उझे डर तो लगे गा ना बेटा इतनी मेहनत से ये घर बनाया है ये भी हाथ से चला किया तो हमारे पास रहने के लिए कोई जगे नहीं बचेगी सुन लिया ना भाईया इतनी हिम्मत देने के बाउजुद मा को हमेशा डर लगा रहता है सभी भाई घर आ करके करजा चुका देंगी ये कहने के बाद भी मा मेरी बात मान नहीं रही है हम लोग उन्हें अच्छे से जानते हैं पैसो के इंतिजाम करने में टाइम तो लगता ये ना टेंशन क्यों दे रहे हो आप बिल्कुल टेंशन मत लीजे आप बस इंतिजाम कीजे बार बार फोन करके मुझे गुस्ता मत दिला समझे ठीक है भाईया मा तुम बिल्कुल टेंशन मत लो घर की निलामी के समय हम वहाँ जरूर आ जाएंगे हाँ ठीक है बेटा रखता हूँ सिर्फ आप अकेले सोच कर क्या करोगे क्या अकेले आपके लिया था करजा अपके भाईयों को भी तो समान रूप से पढ़ाया था उनके कोई जिम्मिदारी नहीं इसी विशय के बारे में मैंने सुबह भाईया से बात की थी सभी मिलकर मा का करजा चुकाएंगे ऐसा कहा था हाँ आपका क्या है आप तो बस जबान दे देते हैं पैसे भी इतना सारा करजा करने को कहा किसने था अब बस करूगी क्या हाँ हाँ अब तो मुझसे परिशानी होगी इतना करजा होते हुए भी कुछ दिन पहले शीनू की शादी कितने धूमधाम से की अब वो करजा भी आपको चुकाना होगा बेटा क्रिशना अपने भाईयों से बात की क्या तुने अब तक दस बार बात कर लिया है सब गर के ही काम में लगे हैं आप चिंता मत कीजिए तुम्हें परिशान कर रही हूँ मैं जानती हूँ बिटा मेरे पास और कोई रास्ता भी नहीं है तुम लोगों के सिवा मेरा है ही कौन बार बार मुझे ही बोलने की जरूरत नहीं है भाईयों से भी बात कीजिए निलामी से पहले हम आ जाएंगे आप शान्ती रखिए ठीक है देखिए जानकी देवी पहले ही बहुत देर हो चुकी है अब हम निलामी शुरू करते हैं बस दस मिनिट रुक जाएं सर मेरे बेटे आते ही होंगे और कितना समय रुकना होगा एक घंटे से उपर हो गया इंतजार करते हमारे पास और कोई काम नहीं है क्या भाईया को मैंने फोन किया है वो बस आती ही होंगे आये भाईया आप ही लोगों का हम इंतजार कर रहे थे आप आकर के पैसे भर देंगे यह कहा फिर भी ये निलामी में जल्द बाजी कर रहे है सर मैने कहा था ना कि मेरे भाईया आ जाएंगे अब हिसाब करके बताये कितना पैसा भरना है हिसाब करने के कोई ज़रूतनी है वैसे अभी तक निलामी शुरू नहीं हुई क्या आपने कहा था न आप आ रहे हैं वैसे भी इस निलामी से हमारा समद्धी क्या है सोचा था आप तक निलामी खतम हो गई होगी यह क्या कह रहे हो तुम आकर पैसे बढ़ दोगे ऐसा फोन पर कहा था ना मा हमने आने के लिए कहा था पर आके पैसे बढ़ने के लिए थोड़े नहीं कहा था यही तो आपकी समस्या है मा हम कुछ कहते हैं और आप कुछ समस्ती है ये क्या भाईया, आप आकर घर को निलामी से बचा लोगी ये सोचा था ए, निलामी हो चुकी है क्या, ये कोई ताज महला या पालियमेंट, जिसका करजा चुका कर हम उसे बचा लें अरे ये चला गया तो दूसरा खरीद लेंगे, सर, अप निलामी शुरू कीजिए मा? मेरी बोली एक करोड़ पचास लाग मेरी बोली है दो करोड़ रेड़ी जी की बोली है दो करोड़ रेड़ी जी की बोली दो करोड़ एक रेड़ी जी की बोली दो करोड़ दो दो करोड़ तीन माजी दस्तखत कर दीजिए आईए आप कैश ले लीजिए तरह ठीक है माजी मेरा एक करोड़ बीस लाख निकाल देंगे तो आपका असी लाख होता है ले लीजिए राम राम चलिए मा चला गया अब कर तब हो गया कर दिए अच सकर राम प्ला निक कर तामा मुश ओक्ष लेंगे दुखी मत हुए जान कीजी, घर हाथ से निकल गया है, रोने से तो घर वापस आने से रहा, तो थोड़ा दीरत से काम लीजिए ना हाँ, समझाईए ना इन्हे, अरे उनके बेटे भी जिन्दा है या नहीं, हाल तुमें ऐसे रो रही है चाचा जी, टाइम अच्छा होगा तो ऐसा एक घर नहीं, चार बना कर दे सकते हैं तुम इतनी तकलीफ क्यों उठाओगे, बचे हुए पैसे से ही, इनके रहने के लिए घर का इंतिजम हो जाएगा, जिन्दीगी बर बैठके खासे के उतना ब्याज भी आ जाएगा ये क्या चाचा जी, दोबारा से नया घर नई प्लाइनिंग बता रहे हैं और कितने दिन इहां अकेली रहेंगी, अब तो इनकी उमर भी हो गई है, कितनी में अनत करेंगी, इन्हें मैं अपने साथ अपने घर ले जाता हूँ भाईया ने करट का है, भाईया क्या पास ही रहने देते हैं हमारा क्या है, सासुमा का पैर भी जमीन पे ना पड़े, इतने अच्छे से खयाल रखेंगे उनका ये पैसे तो माजी के लिए ही है ना, अभी अगर इनको कोई जरूरत पड़ गई, तो नया खर्चा सर पे आ जाएगा अभी ये पैसे तो उन्हीं के लिए है ना ए, दिमाग नहीं है क्या तुम्हारे अंदर, उनके खर्चे का हिसाब कर रही हो वैसे भी तुम्हें क्या लगता, उनके पास कुछ नहीं है ये बच्चा वो पैसा हमारे पास ही रहेगा ना अगर आपको इतनी परिशानी हो रही है, तो सासू मा को हम अपने पास रख लेंगे दिदी ए नहीं भाबी हमारी भी तो मा है हमारी भी जिम्मा आपस में बाट लेते और फिर मां को हम तीनों चार चार मैने के लिए अपने घर पे रख लेंगे हाँ जेट जी का विचार तो अच्छा है लेकिन सासुमा क्या सोचेंगी पता नहीं इसमें सोचने वाली क्या बात है बेटी इतनी जिमेदारी से मा को आखिर कौन बाढ़ता है इतने अच्छे से मा की सारी जिमेदार यहां कौन उठाता है बहला और क्या सासमा भी आखिर मान ही गई तीनों ने अच्छे से बटवारा किया तो फिर चौथे हिस्से का क्या तुम्हारे बारे में भूल गए थे तुम्हें अपने हिस्से में क्या चाहिए वो तो बताओ मुझे माँ दे दीजिए मा मेरे पास ही रहेगी, आप अपने हिस्से के सारे पैसे ले लो क्यों? मा हमारे पास नहीं रह सकती क्या ऐसी बात नहीं है भाईया, जो घर था वो तो चला गया अपने गाहों को छोड़ कर आने के लिए दिल मानना चाहिए न ये जो भी कह रहा है बिल्कुल सही है, इस सुबर में मैं कहीं भी रहूं क्या फर्क पड़ता है और सब छोड़ कर आने के लिए मेरा दिल भी मानना चाहिए न तो फिर हम बेटों को छोड़ दो इसने जो कह वो भी तो सच है, अगर आप घर छोड़ने के लिए तयार नहीं है तो हम सब छोड़ के गाउ में क्यों आए मतलब तुम लोग माँ से मिलने नहीं आओगे क्या माँ से मिलने के जिम्मेदारी तुम्हारी नहीं है क्या एए जिम्मेदारी की बात मुझे तुझ से सीखने की जरूरत नहीं है सच बात है भाईया आपको क्या जरूत है सीखने की आप तो धर्म के राजा हो बचपन से माने जो गाव में कमाया इज़त, गर्व, मर्यादा, सम्मान सब बीच रास्ते में रखकर बेच रहे थे, बुरा भला सुना रहे थे, कर्सदार मा को रास्ते पर घजिट रहे थे सर जुकाने के बज़ाए, आप सभी ने सर उठा कर निलामी करवाई ये है क्या मा के लिए तुम्हारा गाउरब किसने तुझे पैदा किया ये तु तुझे पता नी और तु मुझे सगे भाईयों की तरह बाट पढ़ा रहा है क्या चंद्रा क्या हमारी माने तुझे नौ महीने कोक में रखा था पैदा किया दूद पिला कर बड़ा क्या क्या चल बताना कहीं रोड पे किसी ने पैदा करके छोड़ दिया था पता है गली-गली पिल्लों की तरह गूमता रहता था तू तया आ गई इसलिए हमारी माने तुझे घर लाकर पाला पोसा समझा घर के पालतु जानवर को पालतु जानवर की तरह रहना चाहिए घर की इज़त, गौरों, मर्यादा के बारे में तुझे सोचने की जरूरत नहीं है माफ कर दिजे भाईया, मैं कोई बड़ा शेर नहीं हूँ घर के पालतु जानवर की तरह वफादरी दिखाई बस भले ही घर का पालतु हूँ, पर जिस मा ने अपने हाथों से पाला पोसा वो जब दुखी हो जाए, तो मुझे भी दुख होता है भाईया उनका मैं सगा बेटा नहीं हूँ, ये मैं भूल गया था अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ कर दिजे मामा जी क्या हुआ बेटी? सीनू, सासु मा का सगा बेटा नहीं है क्या? नहीं बेटी नहीं है कहूँगा फिर भी कोई मानेगा नहीं उसे भी बिना एसास कराए, कितने अच्छे से पाला था उस माने बहुत प्यार से पाल पोस के बड़ा किया था वैसे सीनों है कौन सासो माह के पास क्यों पला बढ़ावो बंधानेसियो को कहते हैं बेटी घबराओ मत बच्छों बारिश रुखते ही हम घर चले चाहेंगे हाँ हाँ मारिश रुख गई चलो चलो बच्छों चलो माजी रुख जाईए माँ करेंट है मा मुझे डर लग रहा है डरो मत बेटा मा है ना तुम्हारे साथ समय पर आकर मेरी और मेरे बच्चों की जान बजाई है तुम्हारा नाम क्या है बेटा तुम्हारे माता पिता मुझे नहीं पता अरे बिचारा मेरे बच्चों के साथ-साथ तुम्हें इस मा के साथ रहोगे क्या ठीका बेटा अब से ये भी तुम्हारा भाई है इस तरह जानकी के साए में आ गया सीनू सीनू को अपने बिल्कुल बेटों के समान समान दिया था जानकी ने मा कहकर पुकारने के लिए हर वक्त खुन का रिष्टा होने के जरूरत नहीं दिल का मिलना जरूरी है प्यार का बांटना जरूरी है और यही किया सीनू ने भी उसने जो सेवा की उसके लिए तुमने देखा ना आज तुमने खुद देखा ना कितना अपमानित हुआ वो सीनू, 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 किसे ने कुछ कह दिया इसलिए तुम्हें दुखी होने की कोई जरूरत नहीं है तुम अपनी मा से प्यार करते हो उस प्यार में सच्चाई भी है आपको एंसान भले ही कितना भी बुरा कह दे तुम्हें इस पर ध्यान देने की कोई जरूरत नहीं है दुखी मत हो तुम अगर रोगे तो मुझे भी रोना आजाएगा सिनू क्या हो मैंने तुझे जाने को कहा क्या अरे तु क्यों रो रहा है बिचा मैं क्या तुझे हमेशा के लिए छोड़ कर जा रही हूँ बता मैं जहां मी रहूँगी तेरे साथ ही रहूँगी हमेशा तेरे दिल में रहूँगी तेरे प्यार के बंधन में रहूँगी उनका बंधन शरीर के साथ आया हुआ बंधन है पर तेरा तेरा आत्मा से जुड़ा हुआ बंधन है तुझे पता है ये क्या है जबसे तु मेरे पास आया है तबसे हर महीने मैंने कुछ पैसे जमा किये थे तेरे नाम पर खोला हुआ फिक्स डेपाजिट मा हाँ बिठा तुने मेरे और मेरे घर के लिए बहुत कुछ किया है यहां तक कि तुने हमारे लिए अपनी बढ़ाई भी छोड़ दी उस सब की कीमत तो नहीं चुका सकती पर तेरे लिए कुछ तो कर ही सकती हूँ इसलिए तनख्वा दे कर जा रही हो क्या दुबारा ऐसा कभी मत कहना तुझे मेरी कसम है यह तनख्वा नहीं है बिटा यह प्यार है आशिरवाद है तुम्हें अपनी जिंदगी सवारने के लिए इन पैसों की ज़रूरत बढ़ेगी मेटी लक्षमी यह बाहर से भले ही समझदार नसरा है और यह बहुत भोला है मेरे लिए मेरे बच्चे के जैसा है और इसलिएिन में तुम्हारे आथों में सुप रही हूँ मैटि मेती तु से शहरा होगा मैं इसे कभी भी इस याद नहों सब्राइल हो हिम्वट सर ना महां के बाद बीभी और साहरा होता है यह बात याद रखना इसका अच्छे से खया झाल ना महां कहाओ, जल्दी आओ, देर हो रही है अपना खयाल अप्ट कहाओ, अपना प्र。 थृू॥॥॥॥॥॥॥ क Antonio सмат और जसे भा veramente पान से पाँ और जोट वाँ पाँ, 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 दादी मा, भूल लीजे, दादाजी की फोटो पर चढ़ाने के लिए, पेरी लाडली बिटिया, ये फूल कहां से है, दादाजी की फोटो पर चढ़ाने के लिए, अरे ये फूल भगवान की पूजा के लिए है, सौरी सासुमा, ये गलती से यहां ले आई, कोई बात नहीं बिठी ले जाओ क्या हुआ सिनू गव पूजा के समय माया नहीं है इस बात का दुख हो रहा है हाँ लक्षमी बच्पन से मैंने माँ को कहा था कि मैं गौशाला खुलूंगा गौशाला खुलूंगा और पहली गाए मैं ही खरित कर दूँगे ऐसा कहा था और कहा था पहली पूजा मैं ही करूँगे अरे पहली पूजा जानकी जी नहीं की थी और पूजा में भगवान के पास का फोल नीचे गिरा देखा और यही है तुम्हारी मा की पहली पूजा सच कहा आपने मा अगर यहाँ होती तो गौशाला की पुजा बहुत धुमधाम से करती दूर है तो क्या हुआ? मा देख नहीं सकती है क्या? तुम्हारी बीवी ने फोन निका लिया? बहुत समाजदार है ये देखा? जेट जी, ये रीजे, आपके भाई से बात कीजे मा को बुलाईए न भाईया मा भाबी और बच्चे सब अनावरम गए है यार अनावरम गए है तो फिर आप क्यों नहीं गए है? हाँ, मुझे छुट्टी नहीं मिली न वैसे भी तुम्हारी भाबी जाए या मैं जाओ ये की बात है वैसे भी भगवान मुझे ज़्यादा उसी की बात सुनते है आता ही फोन करूँगा, फिर मा को गौशाला दिखा देना अनावरम से आने के बाद पुन्य मिला सोचके खुश हो जाएंगी ठीक है भाईया, आप फोन करोगे न हाँ हाँ करूँगा न क्यों जी, आपके भाई ने गौशाला खोल ली है क्या वै गौशाला दिखाने के लिए फोन किया था क्यों जी, आपके लिए बाद दिखाने के लिए बाद दिए ये देखो, आप फिर से दुखी हो रहे हो जब तक मैं मा को गौशाला नहीं दिखा दू, मेरा दुख कम नहीं होगा देखो, ऐसे दुखी होना भूल जाओ कहां चली जाएंगी मा, आज नहीं तो कल आई जाएंगी न, गौशाला की पुजा नहीं करेंगे क्या बात वो नहीं है लक्ष्मी, देखो, अब तक गायों को ठीक से चारा भी नहीं डाला है आपने लक्ष्मी, उनके चारे के बारे में बाद में सोचना पहले इसे तो कुछ चारा दे दो, वरना चक्कर खाकर कहीं नीचे ना गिर जाए तब नजर मा नहीं आएगी, तारे आएंगे ठीके चलो, मैं खाना दे दी थी अरे जा ना अच्सो एकर की सरकारी जमीन को अपनी संस्था पूर जान कर दिया घर में पोचा मानना चोड़के यहां कड़ियों के टीवी देख रही है हाँ, काम करना है तो जुबान सभाल के बाद कर इतनी बौते होने के बाद मैं तुम्हारे पास काम करूँगी क्या अपना बेकार काम तुम खुद ही कर लो जाना है तो जा, इतना काम हम नहीं कर सकते हैं क्या बैठ के फोकट का खाना खाने वाले इंसान हैं क्या क्या जरूरत है? और वैसे भी खुद अपना काम करने में क्या बुराई है? मैं तो सारा दिन घर में बैठी ही रहती हूँ. देखो, आपको भूग क्यों नहीं है मैं जानती हूँ. सासुमा से बात नहीं हुई, इसी बात का दुख है. हाँ, लक्ष्मी मुझसे नहीं होगा. मा को गौश आला दिखानी है इतनी सी बात है ना? आप रोग जाओ. अरे सुबह सुबह क्या है ये? अरे टॉर्चर क्यों कर रहे हो? ऐसा लग रहा किसी कंपणी से कर्ज खाया हो. जेट जी, मैं हूँ, लक्ष्मी. अ, क्या है ये? अब यूद में उसने तुमें उतार दिया क्या है? नहीं, जेट जी. सुबह रहे नाम का एक आदमी है. होलसेल की दुकान पर सासुमा का 25,000 रुपए बाकी है. इसलिए उसने चेक दिया है. क्या का 25,000 उधार है? मैं अपना एकाउंट नमबर देता हूँ, बोलो उसमें डाल देगा. आहां, एक बार सासुमा से बात करना चाहता है. ये भी कंडिशन रखिये, क्या उसने? ठीक है लक्ष्मी? मा, मा! क्या हो बेटा? वो किसी सुबह रहे को 25,000 देना था. सुबह रहे? लक्ष्मी ही तो बता रही थी. लक्ष्मी, लो मा से बात कर लो. जेड जी, वोइस कॉल में नहीं. आप एक बार वीडियो कॉल कीजे ना. सासुमा को देखे बहुत दिन हो गए. ठीक है, लक्ष्मी. बस इसी चीज की कमी थी. वीडियो कॉल कह रही है. अब क्या है? जब तक तक तुम बात करोगी, मैं मसाल की तरह से इसे पकड़ के हम अच्छे हैं. आप कैसी है? मैं भी अच्छी हूँ. एक बार अपने बेटे से बात कीजे. मा, कितने दिन बीट गए आपको देखे. मुझे भूल गई क्या, मा? तुम्ही कैसे भूल सकती हूं, बेटा? मा, गौशला देखोगी क्या? देखो, मा. ये देखो, इसका नाम ह गौरी. इसका नाम है सरस्वती. और बहुत है, मा. कैसी है हमारी गाय सासु मा? बहुत अच्छी है, बेटी. सारी काम धेनों तुम्हारी गौशारा में आ गई है. आपको पसंद आया ना? सब अच्छा है, बिटा. पता है, तुमसे एक मा दूर हो गई है ना? इसलिए भग सासु मा, जरा जेट जी को दीजिए, मैं बात करूँगी. हाँ, बोलो. जेट जी, उस धोके बास को सासु मा को देना बाकी नहीं है, सासु मा को ही पांच जजार देने है. मुझसे जूट कहकर सासु मा को लाइन पर लाना चाह रहा था वो, कह रहा था बात नहीं करवाई सच में, तुम्हारा मिलना मेरे लिए खुश नसीभी है. तुम्हें क्या चाहिए बताओ. तुम भला मुझे क्या दोगे, जब तुम मुझे मिल ही कहे हो. सीता माता को जब रावन उठा कर ले गया, तो श्री राम जी को बहुत क्रोधा आ गया. हाँ. हाँ, बेटा. क्या सासुमा बच्ची को टॉमिंजरी की कहानी सुना रहे है? ही, बेटी. रामायन में सीता माता को कैसे ढूंडा ये बता रहे है. बच्चों को ये रामायन महाभारत मत सिखाए सासुमा. सीता को राक्षस उठा कर ले गया, और द्रौपती का चीर हरन हुआ था. इस तरह क बेटी, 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 अनुना, चल। सुनिये जी, सुनिये जी, क्या है बोलो? आपकी मा को अपने पास लाने का मन हो रहा है मेरा. मेरी मा, हमारे पास, तुम्हें क्या हो गया? अचानक तुम फिल्मों की साबीतरी कैसे बन गई? इतना अच्छा कोई नहीं है यहाँ. तुम्हारी मा के पास एक किलो सोना है कहा पास रहेंगी तो सारा का सारा सोना वही लोग रख लेंगे ना? तुम्हें लगता है क्या? बिल्कुल लगता है. इतना सारा सोना बहले ही आपके भहिया छोड़ दे, लेकिन भावी छोड़ देगी क्या? तो अब क्या करें बताओ ना? अरे, फटा-फट अपनी मा को उपन आने देंगे किसी भी तरह अपनी समझदारी का इस्तेमाल करके उन्हें यहाँ पर बुलाने का रास्ता निकालो वरना उनके पास जो बचेगा उससे आपका खर्चा निकलेगा और मेरे लिए जो बचेगा वो सिर्फ पुरानी साधिया होंगी हाँ क्यों गिँ सुबह सुबह उड़ गया जो फोन कर रहा है पता नहीं भाई बस मा की याद आगए तुझे भाई मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ मा को मेरे पास भेज़ दो न ये क्या अभी दो महने का टाइम है न समय और शर्ट की क्या ज़रूरत है, वो तुम्हारे पास रहेंगे, ऐसा तुमने क्या एग्रिमेंट लिखवाया है? वैसे भी अब मा की उमर हो रही है, थोड़े दिन मेरे पास रहकर, मेरी पत्नी के हाथ का बनावा खाना खालेंगी वो, मा जब पेड़ भर के खाना खाएगी तो मुझे बहुत खुशी होगी भाई हाँ, मैं क्या उन्हें बचा कुछ अबासी खाना खिला रहा हूँ? चार तरह की सबजी, दाल, चावल सब खिला रहा हूँ तुम उन्हें क्या खिला रहा हूँ? ये बात मुझे अच्छे से पता है, वीडियो निकाल कर भेज़ों क्या? क्यों बे? आराम से बात कर रहा हूँ तो ज्यादा चड़के बात कर रहा है? यहाँ पर माँ बहुत खुश है, बहुत आराम से रख रहा हूँ मैं उन्हें, पूछ के देख ले उनसे, जगह बदलने के बाद उनकी तवित खराब होगी तो? हिम्मत है तो सीधी तरह बात करो, इस तरह घुमा फिरा कर बात करने की जरूरत नहीं, ए, घुमा फिरा कर बात करने की आदत नहीं है मेरी, तू आके अगर मेरे पैर भी पकड़ लेगा ना, तो भी दो मेने तक उन्हे बेजने वाला नहीं हूँ, तुमारे पैर पकड़ने के लिए बोल रहा है भेजने को कहरें तो भेज दीचे ना अरे बात वो नहीं है यह कोई नया ड्रामा खेल रहा है लगता उसे कोई डारेक्ट कर रहा है और कौन होगा उन्हीं की बीवी है ना डारेक्टर प्रोड्यूसर डान्स मास्टर दादी मां दादी मां उठीना क्या हुआ दादी मां दादी मां टैडी दादी दादी मां ना लगता है तब यह ठीक नहीं है चलो होस्पिटल लेके चलते हैं उन्हें कैंसर है हाँ कैंसर हाँ बहुत सालों से है आपकी माने आपको नहीं बताया क्या नहीं डॉक्टर इस बात को थोड़ा सीरेसली लीजिए जितना जल्दी हो से के उतनी जल्दी उनका ऑपरेशन करना पड़ेगा ऑपरेशन वो भी यहां नहीं होगा हैदरबाद ले अपरेशन मतलब करना ही पड़ेगा वो भी एक मेहने के अंदर अंदर कितना खर्चा होगो डॉक्टर तीस चालिस लाग तो खर्च होई जाएंगे बापरे तीस चालिस लाग हम क्या कोई शुबकारी के लिए सोना खरीद रहे हैं जो इतना खर्चा करेंगे छे बहुत बड़ा सरदर्द गले पड़ गया रुको बता था हूँ अब किससे फोन कर रहे हैं गिरी को ये बात उन्हें पताने की जरूरत है क्या तुम मुह बंद करोगी एक खीच के दूंगा ना तो मुह तूट जाएगा भाईया हलो भाई कैसा है मेरा भाई उस दिन फोन पर यही बात जब पूछी थी तो मैंने कहा था अच्छा हूँ दो दिन में तबेद खराब हो जाएगी क्या लगता है मुझ पर अभी तरह गुस्सा उत्रा नहीं है मां को मैं तुम्हारे पास जल्दी भेजता हूँ उस दिन तो आपने मना कर दिया इतनी जल्दी निरने कैसे बदल लिया सच में बदल गया यार कल रात को टीवी पे मैं मां सबकी मां होती है नाम का एक सीरियल देख रहा था तो मुझे तुम्हारी याद आ गई मेरे भाई अब रोने धोने की ज़रूरत नहीं है मुझे समय है पूरा होने तक मां को अपने पास ही रख लो तुम बहुल नहीं रहा उपर मां खुद तुम्हारे पास जाना चाहती है उनकी बहुत इच्छा है यार के दो भेज दी जल्दी भेज दी ठीक है भाई मां आप दुखी हो रही है तो उन्हें भेज दो या बच गया असल बात पता चलेगी तो खुद होस्पिकल पहुंच जागा उस दिन मुझसे कह रहा थे कि मां को नहीं भेजूगा फिर अभी क्यों भेज रहे हैं वो इस लाजिक की हमें क्या जरूरत अगर मां घर पे आ गई तो एक किलो सोना भी तो आएगा क्या इतना काफी नहीं है यहां गई गीरी ने फोन किया था मां एक महीने बाद मांकी याद आई उसे अहां अहां ऐसा मॉत को मां वो तुमसे नराज नहीं है तुम है तो जल्दी भेजने के लिए यह क्या इस बुझ्व कर बालनी के लिए और दो महीने बचे है नंगता अब ही कैसे आप उन से बातों को भूल जाओ मां आप नहीं जाएंगे तो बुरा मां जाएगा ना पता है उसने मुझे कितनी रिक्वेस्ट किया वह तो अच्छा हुआ कि वह फोन पे था अगर सामने होता तो मेरे पैर पकड़ लेता मेरा बेटा अपनी मां को देखने के लि आप कहो अभी मतलब अभी हाँ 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 इसे बिल्कुल पता नहीं चला चाहिए बाकी सब कुछ मैं समाल लूँगा यह मुझे पर छोड़ दो भाई बाकी का आप देख लो ठीक है तुचल जिनू भाईया आपकी गाय को कुछ लोग चुरा कर ले जा रहे है कौन है वो उस तरफ गया है बहिए चाहे कोई भी हो मैं उन्हें छड़ूगा नहीं अजिना सबस्क्राइदlaw भलूरिये विर संदा है..., विर समय फीले नर्दी उंहों है विए नहें भालने चानल गारोट किन से अपहिंस मत्यदम थीकले से थीलिफ़ा अटस्टरों है मतलीफीत मतली अजात है तुरोग दार्देशी ये गुपता है ह्थ्ड्ड्ड्ट कुО हेई हे जए ह् ओज हफ Important ह kleine हुग ह çık runners हुग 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 पूछिर प्रिया कि अई नंगे कि विला झाथ झाल जड़ जड़ा आ झाई झाल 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 मेरी गाई को अगर कोई भी लेके जाएगा तो उसकी यही हालत होगी दादी मा आ गई दादी मा आ गई जादी बारो क्यों मा कैसी हो दो मैं अची हूँ तुम कैसे बेटा सासु मा कैसी है आप मैं बिल्कुल चीख हो तुम बता चलो मा सब अच्छे है बेटी आईए सासु मा आओ मा आपसे ये कमरा आपका है ये कमरा छोड़ो ये घर ही आपका है आप यहाँ थोड़ा आराम कीजिए मैं जाकर खाना बनाती हूं ठीक ये सब क्या है बेटी पनीर बैगन पूरी और पुला इस सब की क्या जरूरत क्या आप भी सासु मा आप आने वाली थी और हम ये भी ना बनाते क्या आपको पसंद है इसलिए ये सब बनाया है मैं तो सिर्फ दो ने वाले खाऊंगी तो इतना खाना क्यों नहीं बनाऊंगी तो कैसे चलेगा सासु मा मेरी मा होती तो क्या नहीं बनाती मतलब तुम्हारी मा और मेरी मा एक नहीं है क्या दोनों की एक नहीं है तो घर में मा का होना ही महान होता है ये क्या सासुमा आपका गला खाली क्यों है उमर हो गई है बेटा अब इन सब चीजों से क्या फर्क पड़ता है अरे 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 ये क्या ये लीजे सासुमा इनके बारे में बात ना करो, तो ही अच्छा है। उन सब के बारे मैं भी छोड़ो, चलो पहले मा को खाना के लाओ। हलो। भाईया, मा आपके पास आई है क्या। किसने कहा। बड़े भाईया को फोन क्या तो उन्होंने बताया। मेरे पास आने के लिए निकल चुकी है। वो कार में होंगी, पहुंच रही होंगी। ये क्या, अब तक नहीं आई है क्या। आएंगी तो क्या मैं रुसोईगर में चुपा कर रखूंगा। शक है तो घर पे आगे देख लो। किसका फोन था बेटा। अरे कोई सन्यासी था, व्रद्धा अश्रम के लिए चंदा मांग रहा था। मुझे एक बात समझ में नहीं आ रहे लक्षमी। मा को गिरी भाया के पास जाने के लिए दो महिने बचे हैं। तो फिर टाइम के पहले ही क्यों गई होंगी। पता नहीं, तुम्हारे भाया बटवारा करके उन्हें पाल रहे हैं ना, हिसाब में जरूर कुछ गरबढ होई होगी। एक हफ़ता या दस दिन की बात हो तो कोई बात नहीं, पर सिधा दो महिने। तुम्हारे भाया मा के साथ व्यापार करके जीते थे, मा के प्यार पर जीने वाले तुम हो, ये सारा हिसाब भगवान आखिर में चुकता करेंगे न। ऐसा लगता है तुम्हें। बेटी, मैं कोई मदद कर दूँ क्या। इससे ज्यादा कुछ नसीबी की बात क्या होगी, वैसे भी, आप तो मैस चलाती थी, आपकी तरह मैं कहा बना बाऊंगी, तो ये लीजे, वैसे भी, खाकर बैठे रहने में आपको भी तो कश्ठोता होगा न, और मेरी भी थोड़ी मदद हो जाएगी, जरा साइड़ाट य सासुमा जरा इसे भी थो दीजे बुरा मत मानिएगा मुझे जरा बाहर कुछ काम है और अधिर तो तुम्हारे बीवी को चक्र आ गया जल्दी आओ ए जल्दी जाकर डॉक्टर को बुलाओ हाँ ठीक है बेटी उट जो बेटी बेटी लक्षमी लक्षमी क्या हुआ लक्षमी यह देखो लक्षमी को किया हो गय बोटो जल्दी चलिए डॉक्टर साब कहाँ बेटी हाथ दिखाओ क्या हुआ मामा जी अरे शिनू तुम जड़ा बहार आओ अरे तुम्हें एक बहुत ही सीरियस बात बतानी है वो क्या तुम बाप बनने वाले हो क्या कहा बाप तुम्हें कितने अच्छी खबर दी हैं तुम्हें क्या चाहिए बता हूं मुझ्छे पानी पुरी खानी है हालो भाया मा क्या कर रही है यह भी ना पीछे ही पड़के है मा अभी नहाने गई है तो फिर मा के आने तक बात करते रहा तुम्हें बहुत कुछ बताना है अरे नहीं नहीं हां मा नहा करके आ रही है मैं देता हूं उन्हें मा क्या हो बेटा यह लो सीनु बात करना चाहता है इसलिए मैं ने फोन किया है, हाँ? तुम्हें एक बात बताओं, तुम फिर से दादी बनने वाली हो मा सच में? हाँ मा तुन्हें बहुत अच्छी खबर सनाई मुझे अभी वो सब छोड़िये मा आपको जल्डी आहाना होगा मैं तो अभी नहीं आ पाऊंगी बेटा तुम क्यों नहीं आओगी? लक्ष्मी को तुमारे हाथ से ही मिठा खिलाना होगा मेरी तबियत ठीक नहीं है तबियत ठीक नहीं है? तु बिल्कुल फिक्र मत कर बेटा तबियत ठीक नहीं है, मतलब मैं बिस्तर पर थोड़ी हूँ थोड़ी ठकावट रहती है बस नहीं मा, तुम मताओ, हम खुद आते हैं देख, तु बिकार में उसे किसी चीज़ के लिए परिशान मत करना उसे आराम करने देना ठीक है मा, लक्ष्मी बात करेगी सासु मा लक्ष्मी आप से मिलने का मन हो रहा है मेरा मन नहीं करता है क्या बेटी समय देखकर मैं खुद वहां आ जाओंगी तुम अपनी तबियत का खयाल रखना ठीक है सासु मा आप अपना खयाल रखना मा मेरी तबियत छोड़ बेटा पहले तू उसका खयाल रख मैं यहां रहूं, उना रहूं तू तेरी बीवी और तुम्हारा बच्चा तुझे सब का खयाल रखना है यह हमेशा याद रखना रखते हैं बेटा कौन बात कर रहा है? चंद्रा जी बात कर रहे हैं न? कोई भी हो तुमें से क्या? तुम्हें काम क्या हो बताओ? मैं डॉक्टर शिवानन्द बात कर रहा हूं राजा डॉक्टर शिवानन्द? यह शिवानन्द हो या ब्रह्मानन्द मैं किसी को नहीं जानता? रखो अरे क्या बोल रहो? तुम्हें थोड़ी भी अक्कल नहीं है क्या? हॉस्पिटल में तुम्हारी मा का टेस्ट और स्कैनिंग करवा के बिल बाद में भरेंगे ऐसा कहा था न तुमने मा का टेस्ट और स्कैनिंग? ये बात भी तुम्हें पता नहीं है क्या? तुम्हारी मा को ब्लड का एंसर है जितनी जल्दी हो से के तुम्हें उनका उप्रेशन करवाना होगा, वरना वो जिन्दा नहीं बचेंगी, ये बात मैंने चंदरा को बताई थी, और उस चंदरा की बात में भरोसा करके हैदराबाद के अपोलो होस्पिटल में भी बात कर ली थी, तीस लाग खर्चा होगा ये पोस्ट मॉटम भी कर सकता हूँ, अरे मैं क्या वन साइड़ बोला जा रहा हूँ, तुम जवाब नहीं दोगे क्या, वैसे आपको मेरा नंबर किस ने दिया, और कॉन देगा भाई, अपांटमेंट फाइल के ऊपर, रेफरेंस नंबर और और अल्टरेंटिटिव नंबर उ तो कुछ ना कुछ राजनीती कर रहा इस बात का मुझे पहले ही शक था, अरे शक था, तो रोक देना चाहिए था ना, बात तुमने इतनी बढ़ा क्यों दी बताओ, मेरे दिमाग को तुमने सोचने कहा दिया, एक किलो सोना, एक किलो सोना, मेरे सर पर मार कर तुमने, मेरा ब्रेंड डेमेज कर दिया मतलब तो क्या मेरी ही कलती है तुम्हारी नहीं है मैंने ही अपनी बीवी को फॉलो किया अब पलट के वार कैसे करे क्या वार करोगे अब तो वो सिर्फ यह आके बैठ गई है बताता हूं उसका दिमाग काम ना करे ऐसा कुछ करूंगा मैं हाँ भया क्यों रे फोन के पास ही था क्या नहीं फोन मेरे पास ही था बताए क्या बात मा कैसी है हाँ जिन्दा है अभी वो जिन्दा रहनी चाहिए यही तो हम सब की आशा है बसे तुम्हारे पास जाने से पहले मा की तबियत कुछ ठीक नहीं रहती थी टेस्ट वगरे सब करवाया था वो रिपोर्ट आने में दो दिन की देर हो गई और इसी बीच तुमने उन्हें बुला लिया कोई बात नहीं बाइया अगर इतना ही ज़रूरी है तो मा का दुबारा टेस्ट करवा लूँगा दुबारा से टेस्ट अरे वो क्यों पैसे बेश्ट होंगे रिपोर्ट आ गई है ना आएगी तो आना दो मेरे लिए माम आइने रखती है पैसा नहीं मा के पास देने के लिए पैसे का है पैसा नहीं है तो क्या एक किलो सोना तो है एक किलो सोना तुम्हें पता नहीं क्या मां के पास एक किलो सोना है जरूरत पड़ी तो गिरी भी रख दूँगा या फिर ठीक अभी आफ को रखता हूं क्या हुआ जी आप तो बहुत परेशान लग रहे हैं ऑर ने क्या करूं किस्मत खिदम हो भुलं रहे थी मां को भेस भी सोना माकर आख फिर एक किलो सोना अब रहे कि अधती देर साफ करेंगी फटाफट साफ करके पोच्छा लगा दीजे, हर तरफ धूर फैला दिए, और आप अभी तक बैठे क्यों हैं, आफिस नहीं जाना क्या, जल्दी आईए, नाश्ता कर लिजे मैं आपके आगे, हाथ जोड़ता हूँ, मेरे छोटी बैटी जोड़ता हूँ मास्टर जी, आप बड़े हैं, ऐसा मत कहिए, आप बिल्कुल घबराये का मत, जानकी के सभी बेटे अपनी मा की बात को कभी नहीं नकार दे, इसलिए आपको भरोसे के साथ कह रही हूँ, कि आपकी जो छोटी बेटी है, उसकी शादी अपने मजले बेटे के साथ करवा करी र कर दोटी है, आपकी बेटे कर दोटी है। झाल झाल आपकी मा के पास fix deposit हैप को पता है आपकी पडूस वाले बात कर रहे थे इसलिए गिरी ने मा को अपने पास पुलाया है क्या एक बार आप भी अपने भाई को फोन करके अपनी मा को यहाँ बुला लो ना मान गए तो ओके नहीं तो उनकी सच्चाई बहारा चाहिए वो मैंने ऐसे ही फोन किया भाईया मा कैसी है? मा ही मा वो अच्छी है भाई वैसे भी बच्चों में बड़े बेटे का पिता से और छोड़े बच्चे का मा से बहुत ज़्यादा प्यार होता है सही कहा भाईया पता नहीं क्यों एक बार मा को देखने का मन हो रहा है एक बार क्या यार? तुमारे पास ही भेज देता हूँ रोज देख ले न समय पूरा होने से पहले ही भेज दोगे क्यों नहीं भेज सकता हूँ? हमने क्या स्टैम पेपर पे एग्रिमेंट लिखवाया है क्या? ऐसा नहीं है अगर दुख हो रहा है तो मत भेजो अरे अरे इसमें दुख कैसा? अरे तुमारे लिए मा का त्याग नहीं कर सकता क्या? शाम को ही मा तुमारे घर पहुँच जाएंगी ओके? भाईया ये क्या? पूछा नहीं कि भेजने को रेड़ी है हाँ तो भेजने दो असल में उनके पास क्या है तुमारे भाईयोंने क्या क्या हडपा है ये पता लग जाएगा अगर उन्होंने सब हडप के भेजा तो हिस्सा मांग लेंगे और हडपे बिना भेजा तो तो फिर हम सब हडप लेंगे मा चोटे भाई क्रिश्णा ने फोन किया था क्या किया रहा था? क्या कहेगा वो? सब अच्छा है कह रहा था मुझे देखने का मन नहीं कर रहा है क्या? देखा न मा तो माई होती है एक बात बोलो मां सौ चीज समझ जाती है कब भेज रहे हो मुझे उसके पास? इतनी जल्दी भेजने का मेरा मन तो नहीं था लेकिन वज़े तो कुछ भी हो बेटा जाना तो मुझे पढ़ेगा ही एक वक्त था जब मेरा एक ही घर हुआ करता था पर अब तीन तीन घर है पेड़ की चिडिया की तरह आशियाना बदलता जा रहा है सासो मा से बात करने के लिए फोन ट्राइ करें है हाँ बदा उसे लू क्या बात है भाईया जरा मा को फोन दो मा कृष्णा के पास चली गई उन्होंने ऐसा क्यों किया और दो महिने तुमारे पास रहना था न कितना परशान करता है वो मा को रोज कोड़े से मार रहा हूँ उन्हें बिजली के छटके भी दे रहा हूँ नरक जैसी जिंदिगी दे रहा हूँ मैं उन्हे जहां उनका मन करेगा वो वहाँ चली जाएंगी सच कहां भाईया ये सवाल करना बंद करो चाहो तो कृष्णा को फोन करके पूछ लो फोन रखो ये सब क्या हो रहा है लक्ष्मी मा कहीं भी एक जगा नहीं रह रही है तुम्हारे भाईया तुम्हें अंधेरे में रख रहे हैं अरे सीनू तु इतना दुखी क्यों हो रहा है कल लक्ष्मी को देखने के लिए तुम मा को बुलाना चाहता है न तो उन्हें आने के लिए बोल अगर आप इस उमर में नहीं खाएंगी तो आपको ठकान होगी अपनी माँ को ठकते हुए या कमजोर पढ़ते हुए मैंने कभी नहीं देखा इनकी तो उर्जा ही अलग है ससुर्जी नहीं है बस इसी बात की कमी है अगर वो होते तो सिल्क साड़ी पहनती, जेवर पहनती एकदम साक्षात पारवती देवी, लक्ष्मी देवी का कॉंबिनेशन लगती आप मुझे ये साड़ियां, जेवर, इनका लालच कभी भी नहीं रहा बेटी मेरे बेटे ही मेरे लिए जेवर और मेरी संपती है पूचा के मंदिर में चांदी का गलास हुआ करता था, उस वक्त शरीर पर इतना सा भी सोना नहीं हुआ करता था चार लोग पूछेंगे तो क्या जवाब दूगी ये सोचकर एक किलो सोना और चांदी पहन कर घुमा करती थी बेटी, बेटी, क्या होगी ऐसे? मा, आप चिंता मत कीजिए, सुनती हो, बीच मिच में इसको ऐसा हो जाता है, लगता है इसका शुगर बढ़ गया है इस सुम्र में शुगर? लगता है शुगर के साथ बीपी भी बढ़ गया है और ये पिचारी वो ये बीच में अचानक से ऐसे ही गिर जाती है कभी-कभी क्यों? एक अच्छे से डॉक्टर को दिखा हो ना, बेटा दिखाया था मा, पर ये कभी कुछ ऐसा सुन लेती है न, तो बरदाश्ट नहीं कर पाती बस एक बिनिट रुखिए एक किलो अच्छा तरीका है तुम्हारा ये, बारतन धोना छोड़ करके यहां आके स्वैटर बुन रही हो जैसे खाना हसम करने के लिए कोई बाहर गया हो ऐसा ही हिसाब है तुम्हारा, ये लो, तुम्हारी लाडली बहु ने फोन किया है बेटी लक्ष्मी, कैसी है सासुमा, अच्छी हूँ बेटी, तेरी तबियत कैसी है आपको देखने का मन हो रहा है, आजी आजाएए ना सासुमा, मैं वहाँ नहीं आ सकती बेटी जब भी बुलाते हैं, तुम कुछ न कुछ कहकर नहीं आती हो, मेरे लिए एक बार नहीं आ सकती हो, क्या मा अगर आप नहीं आएंगी ना, तो मैं आपसे बात नहीं करूँगी ऐसा मत क्या बेटी अगर आप नहीं आओगी, तो हम खुद आपके पास आजाएंगे जानकी जी के बेटे आप ही हैं क्या राजा, क्यों, बद सर्टिफिकेट दिखाना होगा क्या, अरे कैसे बेटे हो तुम, तुमको अपनी मा से प्यार है भी या नहीं, क्या बात कर रहे हो तुम, ये जितना अपनी मा से प्यार करते हो, ता तो कोई भी नहीं करता, तो इसी किसे जानके जी को है हैदरबाद ले जाकर अर्जेंटली ऑपरेशन करवाने को कहा था बेटी को फर्क ही नहीं पड़ता है क्या चालीस लाक के लिए तुम सब एक दूसरे की शकल देख रहे हूं क्या सुनों सुनों क्या हुआ राजा यहां एक और पेशेंट किर गया है बात में बात करता हूं उस घर में दूसरा कैंसर पेशेंट भी आ गया क्या सुनों मैं ऑफिस जा रहा हूं रुकिये काफी लेकर आ रही हूं क्रिश्णा कल सीनु और लक्ष्मी यहां रहे हैं कहां रहे हैं यहीं पर लक्ष्मी पेट से है ना तो उसे कपड़े देने के लिए मैंने उसे यहां बलाया है आपको कपड़े देने हैं सम्मान देना है य अरे हर बार मुझे क्यों मिलन बनाती है आप ये कोई अनाथ आश्रम नहीं है कि एरे गेरे का सम्मान करें अरे सुनिए कॉफी खुद पीलो मैंने पहले ही कहा था ना कि वो मना करेंगे अफिस भी उन्हें शांती से जाने नहीं देंगी क्या आप काफी मिन भी चले गए वो अभी तो सुकून मिल गया ना तुम्हें गलती हो गई बेठा तुमारा ऐसी गलती नहीं होगी अरे अब तक तो सीनू भी निकल गया होगा बेटी जरा सीनू को फोन मिला कर दे दो ना किस लिए यहां ना है यह बताने के लिए बेटी कम से कम एक ढ़का काम करो तुम तुम चल मा मुझे दादी मा के पास रहना है मा मा सिनू बस अभी निकल रहे हैं मा कल सुबा तक पहुँच जाएंगे तुम यहां मत आओ बेटा यह क्या तो फिर हम दोनों कहां आए तुम मत आओ कह रही हूँ ना मैं अरे वा यह देखो आ तुम तो सीड़ी चड़ गई यह मैं सीड़ी चड़ गई दादी मा मेरी बच्ची अब दादी की बारी औरे यह दादी मा को सापने काट लिया काट लिया मेरी बच्ची दादी को सापने काट लिया अच्छा अब तुम्हारी बारी यह क्या तुम अभी तक सो ही नहीं बस सोने ही वाली हूँ मा बहुत हो गया तेरा खेलना चल अब चलो मैं आती हो तेरी तो मुझे ही वूर्टा जवाब्द्री है इतनी च्छोटी तेरी हिम्मत नहीं होई मुझे जवाब देरी है ऐसे क्यों मार रही हो उसे गारा नहीं मैं ही दासी हूँ इस घर की बस करो हो गया मुझे नहीं बच्चों को कंट्रोल करो बड़े बुज़ोर्ग अगर इज़त से रहेंगे तो बच्चे संसकार सीखेंगे तो चल अभी आठ ही तो बजे हैं बात तो ऐसे कर रही हो जैसे कि आधी रात हो गई है आप हमेशा उन्हे मेरा मूबन रखने को कहते हैं उनके सामने मेरे को इज़त ही नहीं रही देखो वो सब मेरा मेलो ड्रामा था ड्रामा था मेरे सामने या उनके सामने तुम्हारे सामने क्या ड्रामा करूंगा बस मां के सामने आक्टिंग कर रहा था ठीक है यह आक्टिंग सब एक साइड यहाँ पर सब महाराजा और महाराणी है मैं ही दासी हूँ इस घर की स्कूल की पढ़ाई लिखाई छोड़के अब तुम इस तरह की कहानियों पर ध्यान दोगी क्या चलो चली अरे चलो चलो बोला ना बेटी अरुना चल्ट और कितनी देर साफ करेंगी फटाफट साफ करके पोचा लगा दीजे हर तरफ धूल फैला दिये हाँ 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 तुम्हारी मा को कैंसर है कहीं वो मेरी बच्ची को ना लग जाए इस बात का मुझे कितना डर है तुम्हें पता है तो मुझे डर नहीं है क्या अगर इतना ही डर है तो कुछ करो न कि वो बच्ची के पास ना आए तुम चिंता मत करो वो नहीं आपाईगी लेकिन कब ता वो जब से हमारे घर में आई है तब से खास ही रही है क्रिश्ण एजी आप आगे है क्या हुआ इतनी बार क्यों फोन कर रहे थी आने के लिए अंदर चली बताती हो हूआ क्या बात है आपकी मा कहीं भी नहीं मिल रही है तो तुम्हें खुश होना चाहिए रोके क्यों बोल रही हो बस भी कीजे आप और आपकी जोक पता नहीं का चली गई होगी सोच कर रो रही हूँ मैं अच्छा फिकर मत करो, कब से नहीं मिल रही है? आप ओफिस गए थे ना, तब मैं नाश्टा पूछनी के लिए उनके रूम में गई थी तब से नहीं मिल रही है, पूरा घर जान मारा, बाहर भी ढूण लिया मैंने पूरा गाउं जानती तो अच्छा रहता कहीं गाउं छोड़ कर तो नहीं चली गई तुम पर भरोसा करके माँ को भेजा था और बोल रहे हो कि मा मिल नहीं नहीं है घर से बाहर निकल गई और पता भी नहीं चला ना टक मत करो, चपल से मारूंगा तुमारे पास तो नहीं आई, ये पूछ रहा हूँ और तुम ऐसा बोल रहे हो अरे, तुम बिलकुल टेंशन मतलो भूमी माता, हमारी माता, गोल ही घुमते रहती है कहीं भी गई होगी, हमारे पास ही आएंगी तो अगर तुमारे पास नहीं आई, तो छोटे भाईया के पास गई होगी क्या फोन करता हूँ रुक क्या यार, आदी रात को फोन करके सर खा रहे हो अब यह आधी रात नहीं और इंग गदे कहीं के माने मिल लहीं हम सब लोग परिशान है और भरी तो पहर पे दारूपी के मैटा हुए माने मिल रही है किसकी मा अगे आ कि वहां बॉटल से मारूं को तो मर जाएगा तो मां को ने तुझे पदा निया क्या है कौन है जी बाइय अखिर बात क्या है उनकी माने मिल रही है कहगी अरे गई होगी है अपने वो सीनु के पास सभी कह रहा है यार जे आडिया मुझे क्यों नहीं आया आया इसलिए ले टाइम में भी पीतर हो यही क्याता हूं मैं रूको सीनु को फोन करता हूँ हां, सुनो, सिनू, तुम्हारे तीनों भइया कॉनफरेन्स कॉल पर है। बात क्या है..? सांसु मा नहीं मिल रही है कहारत है Ark ? हलो मां घर में मिलनी रही है। तुम्हारे पास कही है क्या..? नहीं भईया मेरे पास नहीं आई है तो अपर कहां चले गई वह? कुछ खूंडा क्या हरे तुम दोनों मिलकर हमें परेशान कर रहे हो क्या की चैतर न الخ intuitively सुनिये सुनिये फोटो में नजर आने वाली महिला की उपर 62 साल है सुनिये आपने ये पेपर देखा क्या अरे पेपर को छोड़ो और वहाँ देखा खबर देने वाली को इनाम दिया जाएगा तो फिर ये काम उस सीनू नहीं किया होगा इस तरह तुमारी मा को हमने घर से निकाल दिया गाओंवाले तो यही समझेंगे न वो जहां कहीं भी नजर आए नीचे दिये गए नंबर पर कॉन्टाक्ट कीजिए उनकी खबर देने वाले को इनाम से सम्मानित किया जाएगा ची ची पेपर और टीवी में खबर देने वाले आप ही है न चपपल से मारूँगा अगर सरदर्द हो रहे हैं तो कोई जाके बाम लगा लो मा के लिए मैं इतना कुछ करूँगा क्या बेकार की बात करती देती है चल जा भाईया कौन अबे तरह भाईया मुझे भाईया मत बोला कर समझाया ना तुझे बोलिये सहभ मा के बारे में टीवी पे निउज देने के लिए किसने कहा था मा पता नहीं कहा चली गई इस दर से डर सिप तुझे है मुझे नहीं है क्या तो उससे जदा तो हम डर रहे हैं पता नहीं वो कहा चली गई है, ये सोच सोच कर तुमारे भाईया ने खाना भी नहीं खाया है, मुझे तो इनने देखकर बहुत चिंदा हो रही है, वैसे भी बिना हम से पूचे टीबी और अख़बार में इस्तियार दने वाले दुखर होता है, जैसे कि हम सबसे ज़्यादा तुम ही उससे प्यार करते हो, और उसकी पूजा करते हो, तु अगर मां से इतना प्यार करता है, तो एक मंदिर बनवा दे, उसमें मां की मूर्थी लगवा दे, और वहीं पूजा करते-करते बाजन कर, गौशाला रहेगा, तो तेरी कमाई भी होगी, और पबलिसिटी भी बहुत मिलेगी, आप सभी मुझे माफ कर दीजी, मैंने जाने अंजाने में ऐसा कर दिया, दुबारा अगर ऐसा पुब्लिसिटी स्टन्ड किया न मेरे साथ, तो मा भले हमें मिल जाए, पर तुझे कभी नहीं मिलेगी, आप ऐसे क्यों रो रहे हो, अगर मा नज़र ना आए, तो गली के जानवर भी पूरा गाउं चान मारते हैं, उनके पास तो इतनी बुद्धी भी नहीं है, जो काम तुमने किया है, उस बात से खुश हुए बिना, तुम्हें बातों से मार रहे हैं, चीची, चान की मा होटल, टेबल, चार कुरसी, आसपास मक्षियां, मेरी आउकाद के लाइक नहीं है यह, मैं तो हमेशा फाव स्टार होटल में बैठता हूँ, फैर यह तुम्हारा होटल है, पर मेरी मा का नाम क्यों रखा है, हमारी इज़त उतारने के लिए, तो फिर क्या तुम्हारे नाम पे बांट दिया, तब कहां गई थी इज़त, वो सब मेरे घर की बात है, सबसे पहले, वो बोर्ड वाहां से अटाओ, नहीं हटाओंगा, क्या कर लेगा, क्या करूँगा, मैं खुद उखाल के फिटूँगा, हमने मा जी का फोटो लगाया है, वो पैसों के लिए नहीं है, एह के बारे में तुझ जैसे को बताएंगे न, तो भी नहीं समझेगा, निकल जा यहां से, एक शब्द बोले भी न, निकल ले यहां से तू, अरे सीनु, सभी को, नदी के स्नान की जल्दबाजी हो रही है, तो तुम लोग कब जा रहे हो, हर बार मा खुद ले जाती थी, लेक मा गोदावरी, तुम भी मेरी मा ही हो न, तो कृपा करके मेरी मा को, उसके इस बेटे से मिला दीजिए मा, मेरे बच्चों के नाम सरचना करवानी है, बढ़े वाले का नाम है चंदरा, दूसरे वाले का नाम किरिधर, तीसरे वाले का नाम है खृष्णा, विछन बाबु नम देश्यान धर्मवाथी निमितस्या जोट वाला जीन आपका नाम? जानकी जानकी नाम देश्या साकुटॉंबा नाम कुशलसे मुद देश्य कल्यानमस्तु ओम शांती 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 कुर्वंति अस्तु लक्ष्मी पता नहीं क्यों प्रहइसा लग रहा है मा कहीं आसपास ही है सासु मा जरूर मिल जाएंगी तुम्हें पंडित जी अर्चना कीजिए गोत्र बताईए पहेटा पात्र गोत्र पहेटा पात्र गोत्र मा जी का नाम बताईए जानकी जानकी नाम देश जानकी मतलब उनके उम्र ज्यादा है क्या उनके चार बेटे हैं अहां जी मैं छोटा वाला हूँ तुम्हारा नाम श्री निवास मां यहां आई है क्या मां कहा था ना मां यहीं कई आसवास होंगी मां कहा है पंडिजी आर्चना करवाने के बाद नदी के किनारे लक्षमी चलो मां मां भले ही मैं आपका सगा बेटा नहीं हो पर आपने मुझे अपनी गोद में पाल पूसकर बढ़ा किया है मैंने आपकी बात को कभी नहीं टाला मा सासु मां सासु मां अरे रे जान की देवी जी सुनिए महाशिवरात्री से एक दिन पहले पुण्यन अदी में स्नान करके पूजा करने के बाद इनके मृत्ति हो गई संध्या समय होने से पहले इनकी अंतिम क्रिया कर दीजिए इनकी आत्मा को मुक्ति मिलेगी स्विनू आगे का कम पूरा करो भायो को आने दीजिए वो नहीं आने वाले मा का कर्ज ना चुकाने वाले भगोडे हैं वो लोग कर्ज चुकाने का नसीब तुम्हें मिला है और करोणों नदी में नहाने का पुण्य तुमारी मा की आत्मा को मिलेगा तुझ सहुगा नहीं कोई हो मा कहां चली गई तु कुछ ना कहा तुने क्यों इतना तु रूठ गई थे याद तेरी आये मा ओ प्यारी मेरी मा ऐसे दूर मत जा अन्ति में यात्रा एक ऐसी मा जब भी जनम हो मेरा तु ये बन्ना मेरी मा अब मैं क्या कहूं मुक्त हो के तु चल दी मा उठ जामा तु उठ जामा अब ढूडएंगे कहां पर तुझको हम तु ये बता उठ जामा तु उठ जामा अब जाएंगे कहां पर तुझ बिन हम तु ये बता आखरी बार भी अगर देख नहीं पाए तो भाईया दुखी हो जाएंगे चाचाची तुम्हारे भाईय लोग कब आएंगे? असल में ये बात किसी को पता नहीं इसे दिव्यकारे समझ कर दुख को गले से उतार कर क्रिया करम को पूरा करो सीनू तुक है माँ जब जिन्दा थी उन्हें दूख ना हो तुमने जो बोला हमते सुन लिया हमारी मा का अंतिम संसकार तू ने किया इज़त उतर गई मां का सबसे चोटा बेटा मैं हूँ चिता को आग मुझे लगानी चाहिए थी तुझे यह हक किस ने दिया अधिकार के बारे में बात कर रहे हो असल में क्या है तुम्हारा अधिकार ये बताओ मां की मृती हो गई ये बात पता चलने के वक्त तुम लोग कहां थे पीकर मजे करतेवे नशे में धुथ थे ना तुम लोग तुम्हारी तरह भले ही इसने कोक से जर्म नहीं लिया पर इनके प्यार के लिए तड़पता रह गया ये तुम लोग वक्त पर नहीं आये तो उस मा की चिता को आग देकर इसने करजा उतार दिया अब तुम लोग बताओ सच्चे बेटे तुम हो या ये शीनू है बेटा वो होता है जो मा को नर्क की दुनिया से निकालता है पर तुम लोगों ने अपनी मा को जीते जी नर्क में ही डाल दिया तुम सब ने उनकी मेहनत की कमाई से खूब याशी की मेरे घर में अगर तुम्हारे जैसे बेटे होते तो कपका उन्हें जहर दे के मार दिया होता कितने लोगों को अन्यदान करने वाली अन्यपूर्णा मा है ये ऐसी मां को दो निवाला खाना देने के लिए तुम लोग बटवारा करते हो तुम लोगों को देखकर और राख का भी बटवारा करेंगे वो लोग, उनकी मर्जी है, इस पाप में हम क्यों शामिल हो, चलो शांती से चल कर कहीं जीते हैं ए, जरा रुको, पहले उसे एक किले सोने का हिसाब तो करके जाओ दीदी ने जो पूछा उसमें गलत क्या है माता-पिता पर ध्यान न देने वाले पुत्र, चाहे वो पैदा हो या ना हो, इस बाद से कोई फर्क नहीं पड़ता है हमें माप कर दीजे, हम तो जीते जी मर चुके थे, जीते जी मर चुके थे हमारी माँ ने हमारे पिता के मरने के बाद अपने सुखों का खयाल छोड़ करके हमें पाला बहुत कश्टों के साथ और हमने उनके लिए कुछ नहीं किया पर माह होने के नाते हमारी खुशियों में ही उन्होंने अपनी खुशिया डूढ ली चाचा जी माने हमेशा बवों को अपनी बेटी की तरह समझा लेकिन इन लोगों ने उन्हें हमेशा सासु मा की तरह देखा हमारी बीबियां तो बाहर से आई थी लेकिन हमने क्या किया हमेशा यही सोचा कि बीबी ही हमारी दुनिया है मा को मा की तरह कभी नहीं देखा माँ से ख्षमा मांगने का हग तो हमने पहले ही खो दिया है कम से कम तू तो हमें माफ करने ऐसा मत कहिए भाईया आपको माफ करने जितना बड़ा इंसान नहीं हूँ मैं कपाल मोक्ष हो गया बच्चे भले ही कितने भी दुष्ट क्यों नहीं हूँ पर मा कभी नफरत नहीं करती है अपनी मा की आत्मा की शांती के लिए प्रार्थना करो